Welcome dear students, I am BL Chaudhary, team botany CLC Sikar. प्यारे विद्यार्थियों, NEET 2024 के सहभागियों, प्रतिभागियों, प्यारे बच्चों, वो समय आ गया है अपने सपनों को अंतिम उड़ान देने का। CLC संघ और CLC का ब्रह्मास्त्र बायोकेम डीटीएस का आज शुभारंभ जो हुआ, और आज आपने जो ये पेपर दिया बायोकेम का, NCERT के एक एक लाइन से जो क्वेश्चंस थे, कॉन्सेप्ट्स थे, और एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन के अनुसार जो अपडेटेड सिलेबस था, और पूरी चीज आपको बताई जाएगी कि किस प्रकार सिलेबस है, क्या डिलीट पोर्शन हुआ है, और NCERT के किस पेज से कौन सा क्वेश्चंस है जो आपके आंसर की के अंदर जो सॉल्यूशन आपको मिलेगा उसमें आएगा। और प्यारे बच्चों, किसी भी कारणवश, चाहे किसी भी कोचिंग में आप पढ़े पूरे इंडिया के अंदर, चाहे कोचिंग की कोई टीचर की कमी हो या कभी-कभी एक सब्जेक्ट में आ, कोई टीचर नहीं मिल पाता है, या फिर आप चाहे बीमार हो गए 10-15 दिन, या फिर आपने जाने अनजाने में से ही आ, मतलब 10, 15, 20 दिन भी या महीने भर सेल्फ स्टडी को कम कर दिया, या कुछ क्लासेज आपने मिस कर दी, तो अब आप इस मौके को आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि अभी भी आप NEET 2024 में एक बड़ी सफलता गेन कर सकते हैं। क्योंकि अब CLC NCERT की सीक्वेंस में topic wise line to line question आपको बनाकर दे रही है, इसका पूरा सॉल्यूशन, और हमारे जो ऑफलाइन सेंटर्स हैं वहां पर ऑफलाइन सॉल्यूशंस, और मतलब हर तरीके से आपको ये चीजें प्रोवाइड कर रही है। ज्यादा से ज्यादा आप समझ रहे हो, हमारे जो ब्रांचेज वहां ऑफलाइन सॉल्यूशन, बाकी ऑनलाइन में एक एक लाइन को टॉपिक के अप्रोच देकर आपको समझाया जा रहा है। प्यारे बच्चों, आप समझ सकते हो कि ये सिलेबस ऑफ NEET यूजी 2024, आप देखें कि जो चैप्टर फर्स्ट है इलेवेंथ NCERT बायोलॉजी का चैप्टर फर्स्ट है व्हाट इज लिविंग। अब उस व्हाट इज लिविंग में biodiversity, need for classification, taxonomy, systematics, concept of species and taxonomical hierarchy और binomial nomenclature, binomial nomenclature. Then chapter second आपका जो है कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, तो आप समझ सकते हैं कि five kingdom classification, salient feature, classification of Monera, Protista and fungi into major group, lichen है, वायरस है, वेरोइड्स है। प्यारे बच्चों, चैप्टर फर्स्ट में से जो टैक्सोनॉमिकल टूल है, tool for study of taxonomy, यानी आप जानते हो टैक्सोनॉमिकल एड है, इट मीन आप समझ सकते हो कि चाहे बॉटनिकल गार्डन हो, हर्बेरिया, हर्बेरियम हो, ये म्यूजियम, जूलॉजिकल पार्क, तो वो केवल इतना सा पोर्शन डिलीट हुआ है और सेकंड चैप्टर में कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है। लेकिन प्यारे बच्चों, आपकी हर चीज का ध्यान रखा गया है। पीवाईक्यू से एग्जामिनर इधर उधर से एक आधा क्वेश्चन डाल सकता है, तो हमने डिलीटेड पोर्शन से चार क्वेश्चन दिए हैं, और जैसे आप CLC का दंगल टेस्ट सीरीज दोगे आगे तो उसके अंदर एक भी क्वेश्चन नहीं देंगे। एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन के अकॉर्डिंग जो बिल्कुल अपडेटेड सिलेबस है, जो सुपर सिलेबस है, पूरी हमारी टीम के द्वारा, हम सब के द्वारा लाइन टू लाइन ये क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। एररलेस कहना ही नहीं, एररलेस का पूर्णतः ध्यान रखा गया है, किसी रूप में एरर नहीं है। नेक्स्ट अपन देखते हैं, देखिए यहाँ आपको सारी चीज बताई गई है कि ये जो दो चैप्टर हैं बायोकेम फर्स्ट के अंदर, केमिस्ट्री का जो ऑर्गेनिक का पोर्शन और बायोलॉजी का NCERT का फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर। तो प्यारे बच्चों यहाँ बताया गया है कि chapter first the living world से व्हाट इज लिविंग, यानी जो लिविंग के कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर हैं, यानी आप ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म और कॉन्शियसनेस, तो वहां से क्वेश्चन ये 1 2 3 11 24 ये सारे क्वेश्चंस वहां से रखे गए हैं। फिर diversity in the living world एक हेडिंग आती है, सजीव जगत में विविधता, तो वहां से क्वेश्चन ये रखे गए हैं। फिर नोमेनक्लेचर और रूल ऑफ नोमेनक्लेचर, जो बायोनोमियल नोमेनक्लेचर है, आईसीबीएन के रूल्स हैं, असाइन हुए हैं, वो सारी चीजें तो यहां से क्वेश्चन लिए गए हैं। टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज से अच्छे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ रहे हैं, तो देखिएगा ये क्वेश्चन आपके लिए गए हैं। और टैक्सोनॉमिकल एड से ये क्वेश्चन आपके लिए गए हैं। डिलीटेड पोर्शन जो टूल मैंने बताया, तो ये जो चार क्वेश्चन है ये डिलीटेड पोर्शन से भी लिए गए हैं, ताकि कोई नियर बाय अप्रोच अगर आ जाए तो आप सबका पढ़ा हुआ है वो आपका क्लियर हो जाए। यस, उसके बाद देखिएगा chapter second biological classification, two kingdom classification या जो डीमेरिट है ये दो क्वेश्चन है। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन से अच्छे क्वेश्चन आते हैं, तो ये क्वेश्चन आपके हैं। किंगडम मोनेरा से फिर ये क्वेश्चन हैं, किंगडम मोनेरा से, किंगडम प्रोटिस्टा से, किंगडम फंजाई से और virus, viroid, prion and lichen से ये सारे क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो प्यारे बच्चों ये सारा बताना जरूरी था क्योंकि टॉप हर टॉपिक में आपको ये भी सारी चीज हम बताएंगे कि डिलीटेड पोर्शन से अगर एक आधा क्वेश्चन लिया है तो नियर बाय अप्रोच है वो रिलेटेड है। इसका मतलब प्यारे बच्चों मैं आपको कहता हूं कि अभी भी आप CLC के संग हो जाते हैं तो CLC जीतना भी सिखाती है, जीना भी सिखाती है। और अभी भी आप एक कहावत के साथ स्टार्ट हो जाते हैं कि ना पूछ मेरी मंजिल क्या है, ना पूछ मेरी मंजिल क्या है, अभी तो सफर का इरादा किया है, ना हारूंगा हौसला किसी भी स्थिति में कि मैंने किसी और से नहीं अपने आप से वादा किया है। और आप CLC के संग होते हैं और हमारा ये आठ बजे जो ऑनलाइन यूट्यूब के ऊपर हर सॉल्यूशन आपका आएगा और इसको आप एक एक चीज देखेंगे, NCERT अपने पास रखते हैं, पेज वाइज जो हमारा सॉल्यूशन देखते हैं, तो आप ये मैटर लेकर आप एक बड़ी वर्दी, हमने बहुत सारे उदाहरण हमारे लाइव्स में दिखाए हैं कि NEET 2022 के अंदर 420 नंबर या 380 नंबर और NEET 2023 में 680 नंबर, पिचासी नंबर, 660 नंबर। इसी प्रकार अब आपने 23 में कुछ भी मार्क्स गेन किए होंगे, बट 24 के अंदर आप जबरदस्त सफलता प्राप्त करोगे। तो डियर स्टूडेंट्स आइएगा क्वेश्चन वाइज चलते हैं, ठीक है। तो आप देखिएगा नेक्स्ट, अब अपन बात समझते हो कि किस रूप में 90 क्वेश्चन बायोलॉजी के हैं और 90 क्वेश्चन 90 क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री के हैं, ठीक है। तो देखते हैं First question, yes start करें प्यारे बच्चों। तो बिल्कुल आप जुड़ चुके हैं और हर तरीके से मस्त रहना, बिंदास रहना है, लाइन टू लाइन NCERT पढ़नी है बेटा। कई सारे टॉपिक डिलीट हो गए हैं, कम हो गया सिलेबस। कॉन्फिडेंस ये टेस्ट आपको इतना ज्यादा बढ़ा देगी, अपने आप के अंदर सफलता के प्रति इतना जुनून जगा देगी और दिल में एक जुनून जगा लो, आप जरूर सफल होंगे क्योंकि आप मुस्कुराइए CLC के साथ हैं। तो देखिए बच्चों, first question, self consciousness is the property of, स्वचेतना किसका लक्षण है? प्यारे बच्चों आप जानते हो कि जो सजीव के अपन कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टर पढ़ते हैं, ग्रोथ, सभी लिविंग ग्रोथ करते हैं लेकिन नॉन लिविंग भी कर सकते हैं, इसलिए डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। देन रिप्रोडक्शन और मेटाबॉलिज्म, कॉन्शियसनेस, सेल ऑर्गेनाइजेशन। आप समझ सकते हैं डिफाइनिंग प्रॉपर्टी कौन होती है? जो लिविंग में सभी में हो और in all present in all living, living में सभी में हो बट नॉन लिविंग में किसी में भी नहीं हो, तो फिर वो लिविंग की डिफाइनिंग होगी। क्लियर? तो यहां क्वेश्चन आपका है कि self consciousness is the property of, clear? तो कॉन्शियसनेस जो होता है वो तो हर लिविंग में है क्योंकि वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, लेकिन जो सेल्फ कॉन्शियसनेस है, सेल्फ अवेयरनेस जो होता है वो ओनली ह्यूमन में है। क्लियर? आप समझते हो, सेल्फ अवेयरनेस, अपन सेल्फ अवेयर हैं तो ह्यूमन में है। ठीक है, अब देखना यहाँ ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म पॉसिबल ही नहीं कि डिफाइनिंग होता तो होता। क्लियर? और ऑल यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म नहीं, सम कॉर्डेट, सम कॉर्डेट में पॉसिबिलिटी नहीं, उससे ज्यादा Best है कि आप समझ सकते हैं कि यहाँ ह्यूमन बीइंग, तो डायरेक्ट सबसे Best क्वेश्चन आंसर जा रहा है फोर। क्लियर? तो यहां पर आंसर क्या होगा? फोर। और वैसे भी self consciousness is the property of only human being, यानी मनुष्य का ही कैरेक्टर है। क्लियर है? तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? फोर होगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। ये जियोलॉजी, in living organism growth is, जियो में वृद्धि होती है, वो भी लिविंग्स में। तो देखिएगा कि सभी लिविंग्स ग्रो करते हैं और जनरली नॉन लिविंग ग्रो नहीं करते हैं। और आप समझ सकते हो कि लिविंग ट्विन कैरेक्टर है ग्रोथ के, सॉरी ग्रोथ के ट्विन कैरेक्टर है, increment in cell number via division और इंक्रीमेंट इन बायोमास। यस, अब बायोमास फ्रॉम इनर साइड वो तो ओनली लिविंग का है, but outer side by external agency accumulation of material on outer surface, बाह्य सतह पर पदार्थों का जमाव, तो वो नॉन लिविंग में भी हो सकता है। क्लियर? लेकिन ये कह रहा है कि in living organ growth is from outside, no, extrinsic तो नॉन लिविंग का प्रॉपर्टी है। Then from inside intrinsic, yes, from both inside outside and inside, और by the accumulation of substance on it surface. तो आप समझ सकते हो कि अगर लिविंग्स की बात करें तो फ्रॉम इनर साइड आपका होता है इंट्रिंसिक, यस और नो। और नॉन लिविंग की बात करें तो एक्सट्रिंसिक जो एक्यूमुलेशन ऑफ मटेरियल आपका होता है, तो आपका आंसर आपके सामने। स्टूडेंट्स नेक्स्ट पे अपन चलते हैं, question number 3, which of the following is not a defining property. निम्न में से कौन सा जीवित जीवों का परिभाषिक लक्षण नहीं है? तो देखिएगा कि हमने टॉपिक वाइज क्वेश्चन को करने की कोशिश की है, एक ही अप्रोच पे हर प्रकार का क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, हर टाइप का क्वेश्चन हर कॉन्सेप्ट से है। तो देखिएगा कि which of the following is not a defining property, निम्न में से कौन सा जीवित जीवों का परिभाषिक लक्षण नहीं है। अब मैंने क्या कहा प्यारे बच्चों, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी लिविंग की वो है जो ऑल लिविंग में प्रेजेंट हो, no any exception, all living में प्रेजेंट हो बट नॉन लिविंग में किसी में भी नहीं हो। क्लियर? तो ग्रोथ लिविंग में तो सब में है बट नॉन लिविंग में भी, चाहे वो एक्युमुलेशन ऑफ मटेरियल आउटसाइड ही हो। रिप्रोडक्शन नॉन लिविंग में किसी में नहीं है लेकिन लिविंग में एक्सेप्शन है, यस और नो। तो तीन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, मेटाबॉलिज्म वो सभी लिविंग में है, in all living without any exception, metabolism. Cell organisation आप समझ सकते हो without a complete structure of cell या anything less than a complete structure of cell does not ensure its independent existence, कि कोशिका की पूर्ण संरचना से छोटा कुछ भी नहीं हो सकता जो अपना स्वतंत्र अस्तित्व दर्शा सके। तो सेल ऑर्गेनाइजेशन। कॉन्शियसनेस सभी की प्रॉपर्टी, हाँ सेल्फ कॉन्शियसनेस ओनली ह्यूमन की, यस और नो बच्चों। तो आप समझ सकते हैं कि यहां पर जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि कौन सी डिफाइनिंग नहीं है, मेटाबॉलिज्म तो है 100% है, कॉन्शियसनेस भी हर लिविंग में प्रेजेंट है, ये भी है, ठीक है, सेल ऑर्गेनाइजेशन है ही है, और सेल्फ कॉन्शियसनेस तो स्वचेतना तो सेल्फ अवेयरनेस तो ओनली ह्यूमन बीइंग का कैरेक्टर है बच्चों, तो सभी लिविंग की डिफाइनिंग नहीं हो सकती। हाँ कॉन्शियसनेस सभी की डिफाइनिंग है। तो आपसे क्या पूछा है, नॉट, याद रखना नॉट, क्लियर। और बच्चों क्वेश्चन में आप कभी घबराना नहीं, जब नॉट आ जाए तो देख लेना कि कितने फेवर में आ रहे हैं, और ये करेक्ट इनकरेक्ट में कभी मत घबराना। अगर क्वेश्चन को बिना पढ़े अपन करेक्ट इनकरेक्ट कर सकते हैं, ऑप्शंस को पढ़िएगा, अगर कोई दो से ज्यादा करेक्ट आ रहे हैं तो गारंटीड क्वेश्चन के अंदर इनकरेक्ट पूछा है, अगर नीचे एम आगे ऑप्शंस नहीं है तो। और अगर इनकरेक्ट आप समझ सकते हो इनकरेक्ट ज्यादा आ रहे हैं तो क्वेश्चन में करेक्ट पूछा है। अब यहाँ नोट पर आपको ध्यान देना था, तो अब आपका आंसर 4 हो जाएगा यहाँ पर। यस बच्चों, नेक्स्ट अपन लेते हैं question number 4, scientific study of the diversity of organism and their evolutionary relationship is called. जीवों की विविधता का वैज्ञानिक अध्ययन, उनका विकास से संबंध क्या कहलाता है। तो एक बहुत अच्छी लाइन आपके NCERT दे रखी है सिस्टमेटिक्स में, क्लियर। तो देखिएगा टैक्सोनॉमी, भाई टैक्सोनॉमी तो एक ब्रांच है, बायोलॉजी का एक ब्रांच है जहां पर जीवों के वर्गीकरण संबंधित टूल्स की इनकी स्टडी की जाती है, केवल प्रिंसिपल्स प्रोसीडर्स का स्टडी किया जाता है। यस, तो ये नहीं हो सकता। क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन तो ऑर्गेनिज्म का ग्रुप और सब ग्रुप में डिवाइड करना है। यस, देन अपन बात करते हैं सिस्टमेटिक्स, तो ये है सिस्टमेटिक और न्यू सिस्टमेटिक। तो NCERT के आपकी बिल्कुल लाइन है और हमने सॉल्यूशन के अंदर NCERT पेज नंबर लिख रखा है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number five, which taxonomical aid serve as quick referral system in taxonomical studies. कौन सा वर्गीकी सहायता साधन वर्गीकी के अध्ययन में तत्काल संदर्भ उपलब्ध कराता है? ये क्वेश्चन वैसे डिलीटेड से है लेकिन पीवाईक्यू का है। भाई एग्जामिनर एनटीए के जो एग्जामिनर्स हैं वो पेपर बनाएंगे तो हो सकता है पीवाईक्यू में कोई क्वेश्चन रिलेटेड डाल दें, इसलिए अपन ने ये दिया है। तो देखिएगा कि यहाँ botanical garden, national park, museum, herbarium, तो आप जानते हो कि आंसर आपका क्या होगा, herbarium. Which taxonomical aid serve as quick referral system in taxonomical aid, यानी बॉटनिकल गार्डन में अपन जाएंगे तो जो प्लांट होते हैं लेबल्ड होते हैं, उनकी फैमिली, बॉटनिकल नेम, बट वो टाइम लग जाएगा। हर्बेरिया क्या है, अपन को सडन साइंटिफिक स्टडी, तुरंत अपन को कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो प्लांट से रिलेटेड उसकी family, botanical name, English name या जो भी हर्बेरिया का नाम है जो भी, तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर आंसर क्या होगा, फोर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number six, who is the founder of binomial nomenclature. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल भी है, बट NEET में आया हुआ है पीवाईक्यू में कि भी नोमेनक्लेचर, आप समझ सकते हो कि नोमेनक्लेचर के जो एक्चुअल फाउंडर हैं वो एक्चुअल डिस्कवर जो है कैरोलस लीनियस। और आप जानते हैं कि द्विनामकरण पद्धति के संस्थापक यहाँ पर आप समझते आर एच विटेकर नहीं, ये तो फाइव किंगडम दिया था, ये क्वेश्चन आया भी है। अर्नेस्ट मेयर बायोलॉजिकल कंसेप्ट दिया था भी, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। और कैरोलस लीनियस, तो यहां पर क्या होगा बच्चों, कैरोलस लीनियस। थर्ड आंसर होगा कि नहीं होगा? और टीओ डायनर उसने विरोइड टर्म दी थी। तो आप क्वेश्चन के ऑप्शन से भी चार इंफॉर्मेशन तैयार कर सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन क्या है, देखिए स्टूडेंट कैसे NCERT तैयार होती है कि who is the founder of binomial nomenclature, एकदम सिंपल है। लेकिन यहाँ आर एच विटेकर ऑप्शन में तो छोटे मोटे कभी भी एग्जाम में अपन कंफ्यूज हो सकते हैं कि five kingdom classification proposed by R H Whittaker, वो NEET के पीवाईक्यू में आया हुआ है। लेकिन ऊपर क्वेश्चन पे शांति से ध्यान दीजिएगा कि बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का फाउंडर को पूछा है तो कैरोलस लीनियस, और फाइव किंगडम का पूछता तो R H Whittaker, biological concept of species पूछता तो अर्नेस्ट मेयर, और विरोइड की टर्म को पूछता तो टीओ डाइनर। और सारे ही क्वेश्चन NEET के पीवाईक्यू में आए हुए हैं। यस, नेक्स्ट अपन लेते हैं क्वेश्चन। देखिए आराम से क्वेश्चन पढ़िएगा। In nature chemosynthetic bacteria are, रसायन संश्लेषित जीवाणु प्रकृति में होते हैं। देखिए बच्चों, जो बैक्टीरिया है तो मोस्ट एबंडेंट जो बैक्टीरिया हेटेरोट्रोपिक नेचर में होते हैं, अधिकांश जो प्रकृति में जीवाणु विषमपोषी होते हैं, लेकिन कुछ स्वपोषी भी होते हैं, यानी सम आर ऑटोट्रॉपिक और दे मे बी फोटोट्रोपिक और कीमोटोट्रोपिक। क्लियर? अब कीमोऑटोट्रोपिक है विदाउट सनलाइट, यानी वो सनलाइट पे डिपेंड नहीं, बिना सनलाइट के वो किसी केमिकल का ऑक्सीडेशन करते हैं, उसमें जो एनर्जी रिलीज होती है उसको वो शुगर सिंथेसिस में यूज करते हैं, देन है तो ऑटोट्रॉप ना प्रोड्यूसर, यस, तो आप समझ सकते हैं कि वो ऑटोट्रॉपिक नेचर के हैं। तो आंसर क्या हो गया? फर्स्ट। नेक्स्ट कीजिएगा question 8, which one of the following is incorrect. पहले क्वेश्चन पे जाइएगा, आपको क्वेश्चन में क्या पूछा है? गलत कथन, यानी इनकरेक्ट टर्म पूछी है, यस और नो। तो देखिए students, compare to many other organism bacteria as a group show the most extensive metabolic diversity. कई अन्य जीवों की तुलना में बैक्टीरिया एक समूह के रूप में सर्वाधिक व्यापक उपापचयी विविधता दर्शाते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये समरी जो टॉपिक दे रखा है वहां दे रखा है कि मोस्ट एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी कौन शो करता है, तो वो बैक्टीरिया ग्रुप होता है, क्योंकि ऑटोट्रॉप में भी दो टाइप, दो मोड, कीमोसिंथेटिक कीमोटोट्रोपिक में भी और फोटोसिंथेटिक फोटोट्रोपिक, यस और नो। और हेटेरोट्रॉप में मोस्ट ऑफ सैप्रोफाइट या सैप्रोट्रॉफ, देन पैरासिटिक फॉर्म, या आप समझ सकते हैं सिम्बायंट। तो आप जानते हैं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है और ये करेक्ट स्टेटमेंट है, लेकिन आपको ने क्या पूछा है? इनकरेक्ट, ध्यान देना है। अब देखिएगा कि chemosynthetic autotrophic bacteria play great role in recycling nutrient like nitrogen, phosphorus, iron. तो एज NCERT लाइन है कि जो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं कीमोट्रोफ, वो न्यूट्रिएंट की साइक्लिंग में एक मेजर रोल प्ले करते हैं, तो आप समझ सकते हैं ये करेक्ट है। Heterotrophic bacteria are most abundant in nature, ये भी आप समझ सकते हो कि करेक्ट है, क्योंकि आप जानते हो कि विषमपोषी सबसे ज्यादा है जीवन नेचर के अंदर, ये भी NCERT का स्टेटमेंट है। क्लियर बच्चों? अब आप समझ सकते हैं कि बैक्टीरिया रिप्रोड्यूस ओनली, तो यहां ये गलत हो गया। और वैसे भी बैक्टीरिया प्रोकैरियोट्स और जो सिंपलर यूकैरियोट प्रोटिस्ट होते हैं वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म तो जनरली बाइनरी फिजन शो करते हैं। क्लियर? क्योंकि वहां तो सेल डिवीजन ही क्या है, रिप्रोडक्शन। अब फ्रेगमेंटेशन जो है, खंडन है, फ्रेगमेंटेशन ये तो फिलामेंटस फॉर्म के लिए आता है कि फिलामेंटस फंगई या फिलामेंटस फंजाई के बाद फिलामेंटस एल्गी या प्रोटोनियम ऑफ मॉस। तो बच्चों यहाँ इनकरेक्ट पूछा है तो ये आपका 4 इनकरेक्ट हो गया। तो ऐसे बिल्कुल शांति से कॉन्सेप्ट को सीखना है, लाइन टू लाइन NCERT की बात करनी है। और मेरे मोबाइल नंबर है 9461357946। तो आप फिर भी कोई डाउट है तो आपको व्हाट्सएप पे भेज देना है, हम आपका और सॉल्यूशन बता देंगे। इन्हें मस्त रहना है, बिंदास रहना है। क्लियर? नेक्स्ट अपन करते हैं क्वेश्चन देखिएगा, question 9, chrysophytes, euglenoids, dinoflagellates and slime mould are included in the kingdom. कि क्राइसोफाइट ग्रुप है, यूग्लेनोइड है, डायनोफ्लैजिलेट्स है, अवपंक कवक यानी स्लाइम मोल्ड से किस में है?
आप समझ सकते हैं कि जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन है according five kingdom classification, clear. All prokaryotes, सभी एसएम के अंदर की, all prokaryotes including kingdom Monera, और all unicellular eukaryote irrespective their mode of nutrition, यानी मोड ऑफ न्यूट्रिशन कुछ भी हो, पोषण का तरीका कुछ भी हो, irrespective their mode of nutrition, all unicellular eukaryotes included in kingdom Protista according five kingdom classification. और these are the group of unicellular eukaryote, chrysophyte, diatom, desmid, chief producer of sea, euglenoids, dinoflagellates, आप समझते हैं प्लांट लाइक प्रोटिस्ट हैं, स्लाइम मोल्ड या protozoans are included in kingdom Protista. तो यहां पर आंसर क्या होगा? सेकंड। यस बच्चों, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, which is correct in nomenclature, नामकरण के लिए क्या सही है? तो आप भी जानते हैं कि nomenclature firstly suggested by Gaspard Bauhin, but the actual study and discovery of nomenclature Carolus Linnaeus, who is the founder of binomial nomenclature. और फिर उन्होंने जो रूल असाइन किए थे, उसके बाद जो मॉडर्न कोड्स आए थे ICBN एंड ICZN, उनके अंडर ICBN जो फ्रेम हुए रूल्स देखिएगा उसके अकॉर्डिंग कि both genus and specific epithet are printed in italics. वंश और जाति संकेत दोनों ही इटैलिक्स में छापा जाता है। हाँ तो भाई प्रिंट होंगे तो इटैलिक्स में, वरना if hand written separately underline, correct है भाई। Genus and specific epithet may be of same name in ICBN. ICBN में वंश और जाति पद दोनों समान हो सकते हैं? नो, कभी नहीं हो सकते, क्योंकि आईसीजेड में नाजा नाजा ये हो सकता है, रेटस रेटस, बट आईसीबीएन में Mangifera indica, Solanum tuberosum, clear, Triticum aestivum, but आप समझ सकते हो कि जो जीनस और स्पेसिफिक थेट वो समान कभी नहीं होंगे, सेम कभी नहीं होंगे। ये एक बात रॉन्ग हो गई है ना। आपसे पूछा सही है तो ये सही है। Both in genus and specific epithet the first letter is capital, तो दोनों में तो नहीं हो सकता। स्पेसिफिक एपिथेट भाई जी, जो जीनस है जेनेरिक नेम का first letter start from capital letter और specific epithet start from small letter, तो आप समझ सकते हैं कि ये भी गलत है। Genus is written after the name of specific, ये पॉसिबल ही नहीं भी। यस और नो। आपसे क्या पूछा है? नामकरण के लिए सही है, तो यहां सही तो फर्स्ट ही है भाई, और कोई भी सही नहीं है। क्लियर। और आप ईजीए में मैंजीफेरा इंडिका का नेम लिखकर लिख दीजिएगा, first letter start from capital, start from small, generic name, specific epithet, noun, adjective. Yes और नो।
और printed in italics, if hand written, separated, underline. और जो ऑथर नेम है after specific epithet in abbreviated form, Mangifera indica Linn dot. Yes और नो, क्लियर है? तो ये ऐसे आपको questions को करने हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 11, biological concept of species mainly based on. जाति की जो जैविक अभिधारणा है अर्नेस्ट मेयर ने दिया था। अर्नेस्ट मेयर का आप समझ सकते हो कि जो इंट्रोडक्शन है आपके चैप्टर में है, और 2016, 2016 में पीवाईक्यू NEET में क्वेश्चन है। जो बायोलॉजिकल कंसेप्ट क्या कहता है कि ग्रुप ऑफ सिमिलर और approximately similar of organism which can interbreed and produce viable offspring. कि भी एक ऐसा ग्रुप, एक ऐसा समूह, समान या लगभग समान लिविंग्स का जो ग्रुप है वो इंटरब्रीड करके, अंतर प्रजनन करके और नई जननशील संतान पैदा कर सके, वो एक बायोलॉजिकल स्पीसीज है। इसका मतलब ये कॉन्सेप्ट प्रोकैरियोट पे लागू नहीं होता है, क्योंकि प्रोकैरियोट में ट्रू सेक्सुअल प्रेजेंट नहीं होता है, और उन यूकैरियोट्स पे भी ये लागू नहीं होता है जिनमें ट्रू ब्रीडिंग नहीं हो, जैसे म्यूलर ये है। तो आप समझ सकते हो कि बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट अब यहाँ पर morphological trait no, sexual reproduction yes, evolution mean नहीं है, एनाटॉमिकल ट्रेट नो, यानी आप जानते हो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्लियर। नेक्स्ट की बात करते हैं question number 12, in Whittaker's five kingdom classification system classification eukaryote are included in. Whittaker के पांच जगत वर्गीकरण में यूकैरियोट को सम्मिलित किया गया है। आप भी जानते हैं विटेकर का जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है, an American taxonomic an American taxonomist R H Whittaker in 1969। Five basis है। फर्स्ट बेसिस है type of cell, cell structure. तो इस अर्थ पे सेल की दो ही ब्रॉड कैटेगरी है, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन और eukaryotic organisation. All prokaryoted all prokaryotes are included in kingdom Monera. और बेटा तुम जानते हो कि रिमेनिंग जो फोर किंगडम है विटेकर के, वो यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं। हाँ, प्रोटिस्ट में यूनिसेलुलर यूकैरियोट और मल्टीसेलुलर यूकैरियोट के थ्री किंगडम है। तो कितने भी क्वेश्चन है उससे आप सोल्व कर लीजिएगा, उसका कंप्लीट आप ये जो फाइलोजेनेटिक है कि type of type of cell, तो ये टाइप ऑफ सेल पे जो प्रोकैरियोट्स हैं, prokaryotes, all prokaryotes including Monera. Yes students, then ये आपका टाइप ऑफ सेल जो फर्स्ट बेसिस हो गया। अब और रिमेनिंग जो फोर किंगडम है वो यूकैरियोट्स हैं। अब प्रोकैरियोट्स से यूकैरियोटिक ओरिजिन है, तो पहले सिंपलर यूकैरियोट्स प्रोटिस्ट जो लिंक भी है, protistan form a link between kingdom Monera at one hand and other three multicellular eukaryote other जो अदर हैंड है। तो ये आप समझ सकते हैं कि ये प्रोटिस्टा से ही प्लांटी, एनिमेलिया, फंजाई, यस और नो। फिर यहाँ पर ने लगाया कि थैलस ऑर्गेनाइजेशन, तो यूनिसेलुलर और ये मल्टीसेलुलर। फिर अपने मोड ऑफ न्यूट्रिशन, तो जो ऑटोट्रॉप है और जो हेटेरोट्रॉप में एनिमल्स हैं वो तो होलोजोइक, इंजेशन, digestion inside body, but जो फंजाई है वो आउटसाइड द बॉडी जो डाइजेशन करते हैं, एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन। क्लियर? फिर वो सारी बातें आपकी क्लियर हो गई। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 13, mode of nutrition in fungi is, कवकों में किस प्रकार का पोषण पाया जाता है? तो देखिए students, all fungi without an exception, all fungi are heterotrophs. सभी फंजाई नेचर में हेटेरोट्रोप है, सभी कवक क्या है, विषमपोषी है बच्चों। यस, तो आप जानते हैं कि यहाँ मोड ऑफ न्यूट्रिशन फंजाई आपसे पूछा है एब्जॉर्प्टिव, हाँ हाँ, लेकिन वो जो हेटेरोट्रोप में है तो हेटेरोट्रोफिक जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो दो टाइप के होते हैं स्टूडेंट्स। एक तो वो होते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन, जो एनिमल्स में होता है होलोजोइक, जंतु संपोषण, holozoic, it mean ingestion, digestion inside body, तो अपनी बॉडी के अंदर जो डाइजेशन करते हैं होलोजोइक होता है, एनिमल लाइक होता है। लेकिन एक होता है आउटसाइड बॉडी, तो आउटसाइड बॉडी फंगाई, ये जो फंजाई है वो डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करते हैं डेट्राइटस पे, और फिर डेड कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर को इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट करते हैं। यस बच्चों, और आप समझ सकते हैं फिर एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन, जैसे सेलुलोज और प्रोटीन को वो सोल्यूबल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इनसोल्यूबल को सोल्यूबल फॉर्म में ग्लूकोज और अमीनो एसिड, और फिर एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन शो करते हैं। तभी तो वो सेप्रोट्रोप के साथ ऑस्मोट्रोप है और ऑस्मोसिस के थ्रू वो न्यूट्रिशन अपटेक करते हैं, देन वो डिकम्पोजर भी है, तो एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन ये आपका एक कॉन्सेप्ट हो गया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 14, select the correct statement in reference the organism which cause sleeping sickness. जीवधारी जो निद्रालु रोग उत्पन्न करते हैं उनके संदर्भ में सही कथन का चयन करो। तो देखिए स्टूडेंट्स, आप समझ सकते हैं कि select the correct statement in reference of the organism cause sleeping sickness, तो ये करता है ट्रिफेनोसोमा, यानी ये फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन है। आप प्रोटोजोआ ग्रुप पढ़ेंगे तो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन में आएगा, NCERT के पेज नंबर हम देंगे। तो देखिएगा have cavity glet that open the outside the cell surface, नहीं, क्योंकि ये तो पैरामीशियम सिलेटेड प्रोटोजोन की प्रॉपर्टी है। Are parasitic and have flagella, बिल्कुल करेक्ट, पैरासिटिक तो है ही, तभी डिजीज कर रहा है, और फ्लैजिला क्योंकि फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन है। तो आंसर क्या हो गया second. Are malarial parasite, are ciliated protozoan, ये नहीं हो सकता। क्लियर? अब अपन नेक्स्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा। तो question number 15, which of the following option is incorrect about bacterial plasmid. बच्चों यहाँ फिर भी किस पे जाना आपको, इनकरेक्ट यानी सत्य नहीं है, नॉट करेक्ट आ जाए, इनकरेक्ट आ जाए। यस, अब देखिएगा कि प्लाज्मिड एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है कि देखिए बच्चों जीनोमिक डीएनए, जो मेन जीनोमिक डीएनए होता है present in all bacterial cell, सभी बैक्टीरिया में प्रेजेंट है ये जीनोमिक। और जो वाइटल जीन्स होती है यानी मेटाबॉलिक एंजाइम जो फॉर्म करती है जीनोमिक डीएनए, जनरली फिर आरएनए और राइबोसोम, सेवेंटी एस राइबोसोम, क्योंकि एक सेल के जो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस के लिए मैन एनवेलोप में मेम्ब्रेन इसेंशियल है, देन साइटोप्लाज्म और प्रोटीन मशीनरी, एंजाइम मशीनरी आप जानते हो, मैन जीनोमिक डीएनए, मुख्य जीनोमिक डीएनए जो सिंगल सर्कुलर डीएसडीएनए है, एकल वर्ताकार द्विसूत्री डीएनए है, आरएनए है, राइबोसोम है। बट आप जानते हो कुछ बैक्टीरिया में कुछ यूनिक फीचर्स के लिए, फिनोटाइपिक कैरेक्टर के लिए इस मुख्य जीनोमिक डीएनए के अलावा beside main genomic DNA some bacteria है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल, और ये आपका है smaller than main genomic DNA plasmid. ये भी सिंगल है, सर्कुलर है, डीएसडीएनए, लेकिन प्लाज्मिड। अब इसमें जनरली मेटाबॉलिज्म के एंजाइम के लिए जो आप जानते हो कि इंफॉर्मेशन नहीं होती है या वाइटल जीन नहीं होती, क्योंकि जिन बैक्टीरिया में नहीं होता वो भी तो जनरली मेटाबॉलिज्म करते हैं और सब बैक्टीरिया में ये है नहीं। तो देखिएगा कि ये तो करेक्ट है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग स्ट्रक्चर होती होती, क्लियर, और लैक ऑफ वाइटल जीन ये करेक्ट है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए। बट आपसे पूछा है कि आ, सत्य नहीं है, नॉट करेक्ट, तो लैक ऑफ वाइटल जीन की भी जो वाइटल जीन की अनुपस्थिति ये भी सही है, सिंगल ये भी सही है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए ये गलत है। कि बेटा एक ही चीज नोट कर लेना, जितनी भी लिविंग सेल्स होती हैं, इवन चाहे प्रोकैरियोट हो चाहे यूकैरियोट हो, जिनो जो मैन जीनोमिक डीएनए भी, मैन जेनेटिक मटेरियल भी डीएनए होता है, और अगर एक्स्ट्रा डीएनए भी है तो लिविंग में ऑलवेज जो डीएनए होता है वो डबल स्टैंडर्ड होता है, बस यूकैरियोट में लीनियर होता है और प्रोकैरियोट में सर्कुलर। तो यहाँ ये होता डबल, तो ये फोर आंसर आपका हो गया। नेक्स्ट देखिएगा question number 16, citrus canker is caused by. Citrus canker किसके द्वारा होता है? तो NCERT में बैक्टीरिया के अंदर दे रखा है NCERT के अंदर कि ये बैक्टीरियल डिजीज है, जेंथोमोनास साइट्री, और आप समझ सकते हो कि ये जेंथोमोनास जो बैक्टीरिया है। नेक्स्ट देखिएगा question number 17, most of the dinoflagellate have, अधिकतर डायनोफ्लैजेलेट में पाए जाते हैं। तो देखिए बच्चों, वन फ्लैजिला, टू फ्लैजिला, आप जानते हो नाम ही डायनोफ्लैजेलेट्स, हेट्रोकॉन्ट है, अनइक्वल हेट्रोकॉन्ट है, लेकिन two flagella, one is transverse and one is longitudinal. Yes, cingulum, sulcus पढ़ा होगा आपने ना, यस, बहुत अच्छी बात है। तो टू फ्लैजिला सेकंड आंसर है। नेक्स्ट देखिएगा question number 18, diatomaceous earth are used in polishing, filtration of oils and syrup due to its. Diatomaceous मृदा का उपयोग पॉलिश करने में, तेलों तथा सिरप के निस्यंदन में, छानने में किया जाता है। क्यों भी? तो आप समझ सकते हो क्या वो स्लाइमी नेचर की है? नो। ग्रिटी नेचर की है? यस। देखिएगा कि जो डायटम्स होते हैं जनरली उनकी जो सेल वॉल है इनडिस्ट्रक्टिबल है, उनकी सेल वॉल को अमर माना जाता है, इनडिस्ट्रक्टिबल। तो जब वो डेड होते हैं या इनएक्टिव होते हैं तो उसके जो रिमेन्स हैं वो सी बॉटम में डिपॉजिट होते रहते हैं। तो मिलियन ईयर्स के अंदर डिपॉजिट को डायटोमेसिस अर्थ, डायटमी मृदा के सलगर। अब वो ग्रिटी नेचर की है, है ना, जैसे अपन पेंट कर देते हैं दीवारों पे या जो लोहे की चीजें होती है, आयरन जो खिड़कियां होती है, तो फिर वहां जंग लग जाता है, रस्टिंग ऑफ आयरन हो जाता है। तो एक वो होता है ना रेजमाल से अपन रगड़ के उतारते हैं, तो ग्रिटी नेचर है, वो खुरदरी है। यस, तो ये आपका आंसर हो गया ग्रिटी सेकंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 19, choose the incorrect match of the following. निम्न में से असत्य कथन का चुनाव कीजिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ diatoms, silicated cell wall, Gonyaulax, soap box like cell wall और Albugo, parasite on mustard, euglenoid, mixotrophic nutrition. देखिए बच्चों, यहाँ असत्य कथन का इनकरेक्ट का करना है। तो डायटम में सिलिकेटेड सेल वॉल प्रिशुल, अभी बताइए अपन, सिलिका उनकी सेल वॉल में होती है, एपिथिका, हाइपोथिका, जैसे ये डायटम होता है, और इनमें मोटाइल स्ट्रक्चर एब्सेंट होती है, लैक ऑफ फ्लैजिला। तो they passively move with water current. तो आप जानते हो कि जो major constitute of phytoplankton, chief producer भी बता दिया, सारे क्वेश्चन NEET के हैं। और फिर आप जानते हो कि इसके अंदर सिलिका पार्टिकल्स होते हैं, तो जो सिलिका पार्टिकल होते हैं इसमें इम्प्रिग्नेटेड सिलिका पार्टिकल प्रिशुल ये होती है, क्लियर। फिर आप कहते हो गोनियोलेक्स सोप बॉक्स, गलत हुआ, सोप बॉक्स लाइक तो डायटम में होती है, गोनियोलेक्स तो आप जानते हो कि डायनोफ्लेजिलेट्स है, इसलिए वो तो आप समझ सकते हो कि बात रॉन्ग हो गई। डायनोफ्लेजिलेट्स तो इस फॉर्म में होते हैं, ऐसे आप जानते हो कि वहां पर जो प्लेट्स होती हैं, ये फ्लेजिला है, ऐसे फ्लेजिला होता है, यस और नो। तो देखिएगा कि ये रॉन्ग हो गया। एल्बुगो पैरासाइट और मस्टर्ड होता है, Albugo candida, white rust of crucifer, clear, सरसों का श्वेत कीट रोग करता है। Euglenoid mixotrophic, generally sunlight present होती है तो फोटोसिंथेटिक होते हैं क्योंकि हायर प्लांट की तरह पिगमेंट है, but in absence of sunlight वो हेटेरोट्रोफिक नेचर भी शो करते हैं। यस, अब आप समझ सकते हैं, तो यहाँ पर आंसर सेकंड आपका हो गया। नेक्स्ट देखिएगा question number 20, which of the following group of organism are included under chrysophytes. निम्न में से जीवों के कौन से समूह को क्राइसोफाइट में सम्मिलित किया गया है? अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, सिंपल क्वेश्चन रखेंगे, line to line NCERT, near by approach, मस्त रहो, तंदुरुस्त रहो, पढ़ो, आनंद करो। यस, देखिए प्यारे बच्चों कि डायटम एंड डायनोफ्लेजेट नहीं, diatom and desmid, yes, diatom and desmid are included in group chrysophytes, clear. और chrysophyte mean they are major constitute of phytoplankton due to lack of flagella, they passively move with water current, water currents, clear, passively move with water currents, yes और नो। और फिर आप जानते हो afloat on water surface, Due to presence of light weight lipid, इनमें हल्के वजन की लिपिड होती है तो ये सरफेस पे फ्लोट करते हैं। और आप समझ सकते हैं कि फोटोसिंथेसिस में बहुत बड़ा मेजर रोल है। चीफ प्रोड्यूसर ऑफ सी, अच्छा क्वेश्चन आया हुआ है। Diatom desmid, dinoflagellate euglenoid no, euglenoid and slime mould नहीं, तो अलग अलग ग्रुप हो गए। हाँ या ना? आपकी NCERT की हेडिंग है, अच्छा क्वेश्चन है। मैंने सारे क्वेश्चन पीवाईक्यू किए, चाहे वो चीफ प्रोड्यूसर ऑफ सी हो NEET 2016-17 का क्वेश्चन, चाहे आप समझ सकते हो कि जो डायटम डेस्मिड का क्वेश्चन हो, चाहे सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर हो, यस और नो, तो सारी बातें आपकी हुई हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 21, find out incorrect statement from given below. नीचे दिए गए जो भी स्टेटमेंट है खतन, उनमें गलत को पहचानो प्यारे बच्चों। Morel and truffles are edible fungi, तो morel, buffle, truffle, ascomycetes, yes और नो, एडिबल, डिलीशियस, क्लियर, तो ये करेक्ट है। और Neurospora is used extensively in biochemical and genetic work, बिल्कुल जैसे एनिमल में ड्रोसोफिला, वैसे ही फंजाई में पहले प्लांट में इंक्लूड थे फाइव किंगडम से पहले, तो आप समझ सकते हैं कि ड्रोसोफिला प्लांट किंगडम है न्यूरोस्पोरा पिंक मोल्ड, क्योंकि आप जानते हो कि जो बायोकेमिकल एक्सपेरिमेंट है, जेनेटिक वर्क है, उनमें खूब ज्यादा उसको यूज किया गया है न्यूरोस्पोरा क्रेसा को, यस और नो। तो इसको कहा गया है कि Neurospora used extensively in biochemical and genetic work और also called Drosophila of plant kingdom, Drosophila of plant kingdom. ये क्वेश्चन NEET 2024 में मेरा मन कह रहा है कि क्वेश्चन आ सकता है, पहले भी आया हुआ है, क्लियर। तो ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट, अब दो करेक्ट हो गए, इसका मतलब क्वेश्चन इनकरेक्ट का था। White spot seen on mustard leaves due to parasitic algae, no, it's the parasitic fungi Albugo candida, white rust of crucifer, yes और नो। और आप the mushroom are you eat are fungi, कि मशरूम जो तुम खाते हो कवक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। एगरिकस बाइस्पोरस को अपन खाते हैं बच्चों, तो आपके सामने आंसर क्या है, third, yes. Next question number 22, viroid are made up of. अभी क्वेश्चन कितना सिंपल है, बट यहां पर अगर मान लो अपन थोड़ा सा भ्रमित हो जाएं, कंफ्यूज हो जाएं कि वायरस दिमाग में आ जाए, तो वायरस तो होते हैं न्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल, प्रोटीन का कोट होता है कैप्सिड और न्यूक्लिक एसिड, आइदर डीएनए और आरएनए, मतलब आइदर आरएनए और डीएनए, नॉट बोथ। और जो विरोइड होते हैं वो तो आप जानते हो कि ओनली एसएसआरएनए होता है, क्लियर। और आप जानते हैं कि only protein, no, only nucleic acid, बिल्कुल जो एसएसआरएनए होता है, क्लियर। टीओ डायना ने डिस्कवर किया था। Both nucleic acid protein, no, both protein and lipid, नहीं। अब अगर वायरस होता तो आंसर थर्ड हो जाता, बट यहां मैंने पूछा विरोइड, क्लियर बच्चों, ध्यान से देखना है। नेक्स्ट देखिएगा question number 23, study the given statements carefully and give the answer. निम्न दिए गए कथनों को सावधानीपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। A genus is a group of related species which has more character in common in comparison to species of other genera. एक वंश की संबंधित जातियों का समूह होता है जिसमें अन्य वंश की जातियों की तुलना में अधिक लक्षण उभयनिष्ठ होते हैं। बिल्कुल सही है। क्वेश्चन 2007 में सीबीएसई में है, उसके बाद में आया। जीनस क्या है? Group of species? No, group of correlated species, group of correlated species. Genus represent group of correlated species. और बच्चों कॉमन एंसेस्टर होता है उनका कोई, तो मोस्ट ऑफ उनमें कैरेक्टर सेम होते हैं बट फ्यू डिफरेंस, क्योंकि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन तो ही। जैसे पैंथरा है तो पैंथरा, पैंथरा में टिग्रिस, लियो, पार्डस, यस और नो। अब अदर जेनरा की जो स्पीसीज है उससे ज्यादा सिमिलरिटीज तो इनमें ही होगी भी, यस और नो। तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है, अच्छा स्टेटमेंट है। Families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive features of plant, बिल्कुल करेक्ट है। जो एंजियोस्पर्मिक फैमिली को आपने डिस्क्राइब किया है, पढ़ा है बच्चों, तो वहां वेजिटेटिव करेक्टर को भी, बट ज्यादा इंपॉर्टेंट फ्लोरल करेक्टर को दिया है, तो दोनों ही यूज हो रहे हैं। और फ्लोरल करेक्टर एनवायरनमेंट से कम इंपैक्ट होता है उनपे, एनवायरनमेंट से कम प्रभावित होते हैं, तो कंजर्व्ड है, ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद देखिएगा कि Felidae and Canidae are families of cat and dog respectively. Felidae और कैनिडी क्रम से बिल्ली और कुत्ते के कुल है, सही है। फेलेडी बिल्ली का है और कैनिडी डॉग का है। Clear. To determine relationship in higher taxa is more difficult in comparison to lower taxa. उच्च वर्गों में संबंध निर्धारित करना निम्न वर्गों की तुलना में क्या होता है, कठिन होता है। बिल्कुल करेक्ट बात है। जैसे जैसे अपन हायर कैटेगरी पे जाते जाएंगे तो इंक्लूजन बढ़ता जाएगा, और यहाँ पैंथरा में तो इजी वे में हो गया। तो देखिएगा students, how many statement are correct from them, सभी करेक्ट हैं भाई। आप देखिएगा कि ये सारे ही करेक्ट हैं, तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, 4। क्लियर। नेक्स्ट अपन लेते हैं question number 24, which of the following pair does not contain defining property of all living organism. निम्न में से किस युग्म में सभी सजीवों के परिभाषिक गुण नहीं है? पहले मैं बता चुका हूं कि भी डिफाइनिंग वो होता है जो लिविंग में सभी में हो, कोई एक्सेप्शन नहीं हो, present in all living but not in any non living, किसी भी नॉन लिविंग में नहीं हो। यस और नो। तो आप समझ सकते हैं कि मेटाबॉलिज्म एंड सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ये तो करेक्ट है, मेटाबॉलिज्म एंड कॉन्शियसनेस, क्योंकि तीन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होती है, मेटाबॉलिज्म, कॉन्शियसनेस और सेल ऑर्गेनाइजेशन। तो जो पेयर्स हैं ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। सेल्फ कॉन्शियसनेस एंड रिप्रोडक्शन ये रॉन्ग हो गया अभी, क्योंकि सेल्फ कॉन्शियसनेस तो ओनली ह्यूमन बीइंग का करेक्टर है और रिप्रोडक्शन वैसे डिफाइनिंग नहीं है, एक्सेप्शंस है, यस। और यहां देखिए कॉन्शियसनेस एंड सेल ऑर्गेनाइजेशन, तो ये भी है भी अच्छा क्वेश्चन है। तो आंसर आपसे पूछा है कि डज नॉट कंटेन, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। आंसर क्या हो जाएगा अभी, थर्ड।
यस और नो। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 25, each rank और taxon impact represent unit of classification, these taxonomic group categories are. प्रत्येक rank अथवा टैक्सोन वास्तव में वर्गीकरण की इकाई एक टैक्सोनॉमिक श्रेणी होती है। तो देखिए NCERT का स्टेटमेंट है, distinct biological entity and not merely morphological aggregate, similar biological entity and not merely morphological aggregate, distinct biological entity और merely morphological aggregate, similar biological entity और मेरली मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट नहीं भी। तो ध्यान दीजिएगा, ये देखिएगा इसका आंसर होगा कि डिस्टिंक्ट बायोलॉजिकल एंटाइटी है नॉट मेरली मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट, कि कोई मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट नहीं बेटा, आकार की कोई सेम दिखे तो अपन थोड़े उसको भाई, जैसे एकदम आकार की सेम दिख जाए तो उसको अपन एक जीनस में रख दें या फिर ऐसे फैमिली में रख दें, ऐसा कुछ भी नहीं है। अपने आप में सेपरेट जो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज होती हैं। तो यहाँ पर आपका जो आंसर हो फर्स्ट ही जा रहा है अभी। क्लियर, आप अच्छे से देख सकते हैं और NCERT का स्टेटमेंट आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट आप देखिए बच्चों, इस पेपर में NCERT की line to line summary, PYQ, NCERT exemplar, इन सबको इंक्लूड किया गया है और 100% है कि आप बहुत अच्छा कवर कर जाओगे, लाइन टू लाइन NCERT पढ़ जाओगे। NCERT को रीड नहीं करना, लर्न करना है। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट अपन बात करते हैं, क्योंकि सफलता के लिए, सफलता के लिए जैसे कहते हैं ना कि सूरज की तरह चमकना है तो सूरज की तरह तपना भी होगा, और दिल में एक जुनून चाहिए और उबाल हो, ऐसा खून चाहिए। नेक्स्ट अपन बात करते हैं ट्वेंटी सिक्स, देखिए स्टेटमेंट के क्वेश्चन भी अपने दिए हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ kingdom Protista has brought together Chlamydomonas, Chlorella with Paramecium and amoeba. Clear. और unicellular eukaryote organism were placed in kingdom Protista by Whittaker. तो देखिए फाइव किंगडम से रिलेटेड है बच्चों, टू किंगडम की डिमेरिट में लिख रखा है कि वहां क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला जो कि एल्गी थे उनको अपन बात रहे कि जनरली आप जानते हो कि एनिमल्स के साथ रखा गया, किसमें, टू किंगडम के अंदर, सॉरी उनको अपन बात रहे कि जनरली जो प्लांट हो चाहे एनिमल उन दोनों को साथ में रखा गया, किसमें, टू किंगडम में। ऐसी लाइन NCERT लिख रखी है, बट फाइव किंगडम में आप समझ सकते हो कि प्लांट और एनिमल अलग अलग हो गए। और फाइव किंगडम में ये जो स्टेटमेंट NCERT लिखा है Chlamydomonas, Chlorella with Paramecium and amoeba, ये करेक्ट NCERT में लिख रखा है फाइव किंगडम के अंदर। क्लियर। और आप समझ सकते हैं unicellular eukaryote organism were placed in kingdom Protista by Whittaker, बिल्कुल सही है। Irrespective mode of nutrition, Whittaker ने जो भी यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, चाहे plant like protist holophytic nutrition करें, चाहे एनिमल लाइक प्रोटिस्ट होलोजोइक हो, इवन स्लाइम हो, जो भी यूनिसेलुलर यूकैरियोट हो प्रोटिस्टा में गए। क्लियर। तो क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला ये सब ग्रुप्स साथ में ही तो आएंगे, हाँ है ना। लेकिन टू किंगडम की डीमेरिट्स को करते हुए और शांति से अगर आप फाइव किंगडम की बातों को पढ़ें, एक इवोल्यूशन रिलेशनशिप को पढ़ें तो मजा आ जाएगा। तो यहाँ आंसर है कि भी only statement first is correct, only statement second is correct, both statement first and second are correct, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है।
क्लियर, 100%। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, आंसर आपके सामने है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 27, क्वेश्चन नंबर 27। तो देखिए students, the bacterial cell divides every 1 minute, take 15 minutes for a cup to be 1/4 full, how much time will be it take to fill the cup. जीवाणु कोशिका हर मिनट में डिवाइड हो रही है। बच्चों ऐसे क्वेश्चन करने के लिए ये आप देख लीजिए, इसको मैं थोड़ा डिस्क्राइब कर देता हूं, कभी कंफ्यूज नहीं होना। 1 2 4 8 16 32 64 128 256, या फिर अपन दें फाइव हंड्रेड ट्वेल्व है और देन टू वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर। प्यारे बच्चों ये पीवाईक्यू में आया क्वेश्चन है, तो कहीं पर मान लो कि एग्जामिनर पुराना क्वेश्चन डाल दे पीवाईक्यू का, और ये दो तीन जगह से रिलेट करता है, ग्रोथ से भी रिलेट करता है, या बैक्टीरिया के रिप्रोडक्शन में बाइनरी फिजन है, क्योंकि आप जानते हो बैक्टीरिया में सबसे इंपॉर्टेंट मेथड क्या है, बाइनरी फिजन। तो ऐसे डिवाइड होता है बैक्टीरियल सेल्स और जियोमेट्रिक फैशन हो गए। तो देखिएगा कि 1 2 3 4 5 6 7 8, आपसे पूछे कि 9 डिवीजन में कितनी सेल्स फॉर्म हो जाएगी, तो 512 है। एक तो ये क्वेश्चन हो गया। एक बार देखा कि अगर 20 मिनट में डिवाइड होता है, एक कप को फुल होने में 512 सेल चाहिए, तो फिर 9 डिवीजन तो 20 इंटू नाइन वन एट्टी मिनट हो गई। ठीक है, आप पूछेगा वन बाई फोर कब भरा था, तो वन बाई फोर के लिए तो वन ट्वेंटी एट सेल चाहिए, तो 1 2 3 4 5 6 और 7 डिवीजन, तो ये 7, ये क्या हो गया 140 मिनट। 140 मिनट में वन बाई फोर है, तो अगली 20 मिनट में 160 में one by four one by four, तो क्या हो जाएगा हाफ, और फिर अगली 20 मिनट में फुल। एक तो ये क्वेश्चन आता है ना बार बार, यहां पर मिनट डिवीजन दे दिया और कहता है कि 15 मिनट में, यहाँ टोटल 15 मिनट में कंप्लीट भर जाता है, यानी आप जानते हो कि सॉरी 15 मिनट में वन फोर्थ भर जाता है, वन बाई फोर भर जाता है, तो पर मिनट डिवीजन है तो 16 minute one by four, one by four half, और 17 मिनट में क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा। या फिर कभी कभी ऐसे क्वेश्चन पूछेगा टोटल टाइम दे देगा, टोटल टाइम क्लियर, जैसे 175 मिनट है, डिवीजन का टाइम दे देगा 35 मिनट, तो आप ऐसे डिवीजन निकालेंगे और 5 डिवीजन में 32 सेल बनती है। तो मतलब दिमाग से क्वेश्चन को करना है, सिंपल क्वेश्चन है। तो यहाँ तो 17 मिनट होगा। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 28, आइडेंटिफाई द डायग्राम, नीचे दिए गए चित्र को पहचानिए। बच्चों यहाँ बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मैंने दिया है, NCERT का एक सिंपल डायग्राम उठाया मैंने, मशरूम, एगेरिकस बाइस्पोरस। कुछ बच्चे कह सकते हैं सर टोडस्टूल भी तो मशरूम की तरह दिखता है, तो यही तो पहचाना था यहाँ पर, क्योंकि वहां लेबलिंग में एगेरिकस लिख रखा है और ये गिल फंगई है, ये गिल फंगई है और ये केवल मशरूम, ये आप जानते हो पाइलस है, स्टाइप है, ये फेरी रिंग्स, गिल फंगई। और देखो ये सेप्रोट्रोफ होता है, सबस्ट्रेटम पर अटैच है, प्लांट की तरह दिख रहा है, है नहीं, हेटरोट्रोफ है, और ये एडिबल फंगई है, है ना। तो देखिएगा कि ये एगेरिकस का है, पेनिसिलियम नहीं हो सकता, मोर, मोर्केला नहीं हो सकता, मोर्चेला जो बोलते हैं नहीं हो सकता। और देखिएगा कि ये टॉड स्टूल कई कंफ्यूज आएंगे सर टोडस्टूल भी तो ऐसा दिखता है, लेकिन जो डायग्राम आपको NCERT में दिया है, जो गिल फंगाई का, जो स्ट्राइप का, जो फ्रूटिंग बॉडी का, तो ये एगरिकस बाइस्पोरस है, वहां लेबलिंग भी दी है और ये हंड्रेड परसेंट आप समझ सकते हो कि एडिबल है। तो ये तो मशरूम है, एगरिकस है, और आंसर आपका क्या होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट आप देखिएगा question number twenty nine, how many of the following are correct match, निम्न कितने सही सुमेलित हैं, तो करेक्ट मैच करते हैं। Biodiversity, number and type of living present on earth, बिल्कुल सही है, नंबर और टाइप आ गया ना, diverse form. Nomenclature, standardize the naming of living organism, ये भी करेक्ट है। Biological names generally in Latin and written in Greek, ये मतलब बात जमी नहीं है ना कि जैविक नाम प्राय लेटिन भाषा में तो ग्रीक में लिखे जाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं, उनकी ओरिजिन लेटिन था या कि जो लेटिनाइज्ड होते हैं, प्रिंटेड इटैलिक्स में होते हैं, तो वो उनकी लेटिन ओरिजिन को शो करते हैं, तो ऐसा मतलब नहीं। Taxonomy classified into different taxa, ये भी सही है। आपसे पूछा है करेक्ट मैच कितने हैं, तो थ्री हो गए जो करेक्ट मैच है, क्लियर है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन अपन नेक्स्ट लेते हैं thirty, consider the following statement, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब ये डिलीटेड पोर्शन से है ये क्वेश्चन भी, लेकिन जरूरी था कि भाई पीवाईक्यू में या अपन उनको एक बार ऐसे दिमाग से दोहरा ले। तो देखिए बच्चों, यहाँ है the keys used for the identification of plants and animals are based on contrasting character. हाँ बिल्कुल सही है, contrasting character are generally pair को लीड, ये गलत हो गया क्योंकि पेयर में आते हैं तो कपलेट हो गया, ऐसा लिख रखा ना NCERT में। विपरीत लक्षण युग्म के रूप में होते हैं जिन्हें मार्गदर्शक, नो वो तो कपलेट हो गए फिर। Yes, each statement in the key is called as couplet, ये भी नहीं, ईच स्टेटमेंट तो लीड है भाई, ठीक है। Keys are generally analytical in nature, ये सही है, तो ए और डी, ए डी का ऑप्शन सही है भी, फर्स्ट आंसर आपका हो गया। NCERT की लाइन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number thirty one, match column first with column second and select the correct option from the given code. स्तंभ फर्स्ट को स्तंभ सेकंड से मिलान करें, नीचे देखिए कोड सही विकल्प का आप करें तो देखो एडिबल और डिलीशियस जो है, तो बच्चों एडिबल और डिलीशियस क्या है, मोरिल, मोरिल बफल। एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स में कौन यूज हुआ, न्यूरोस्पोरा, क्लियर। तो देखिएगा कि ये एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स में कौन यूज हुआ, न्यूरोस्पोरा। सोर्स ऑफ एंटीबायोटिक कौन है, Penicillium, Penicillium notatum, penicillin, first discovered antibiotic by Alexander Fleming. Smut disease से कौन रिलेटेड है, तो वो ऑस्टिलेगो है। क्लियर बच्चों। तो यहां देखिएगा कि ए, ए का फोर, बट ए का फोर तो दो में है, बी का थर्ड भी दोनों में है, सी का फर्स्ट भी दोनों में है, डी पर जाएंगे अपन, डी, तो डी यहां पर स्मट डिजीज ऑस्ट्रेलिया को, तो यहां सेकंड है। तो देखिएगा लो जी, ऐसे आपको क्वेश्चन करना होता है, यस और नो। भी देखिएगा आप, यहाँ ए का क्या है, फोर है, उससे भी आपका हो जाएगा क्लियर। और बी का क्या है, थर्ड है, सी का फर्स्ट है, डी का क्या है, सेकंड है।
यस और नो। खाद्य स्वास्थ्य दिस भोजन मोरेल्स होते हैं प्रायोगिक आनुवंशिकी में। ड्रोसोफिला प्लांट के पहले बता बता जो न्यूरोस्पोरा है, प्रतिजैविक स्रोत पेनिसिलियम है, कंदुआ जोस्टिलेगो है। अच्छा क्वेश्चन है, हाँ है ना। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 32, as we go from species to kingdom in taxonomic hierarchy the number of common character. वर्गीकी पदानुक्रम में जब हम जाति से जगत की ओर बढ़ते हैं तब समान लक्षणों की संख्या। आप जाति से जगत की ओर बढ़ेंगे यानी आप हायरार्की के अंदर, जैसे मैं ऐसे लिख दूं कि स्पीसीज है, जीनस है, फैमिली है, ऑर्डर है, क्लास है, फाइलम या डिवीजन है और किंगडम है। तो अगर आप if you go from smallest to largest यानी स्पीसीज टू किंगडम तो कॉमन करेक्टर डिक्रीज और किंगडम टू स्पीसीज इंक्रीज। कहते हैं ना कि भी more common less general, more specific. और यहां पर बात रही कि ऐसे अपन जाएंगे तो less common more general, yes. और अब आपकी बात हो गई कि कॉमन करेक्टर समान लक्षण विल डिक्रीज, डिक्रीज होगा भी क्योंकि आप किधर जा रहे हैं, स्पीसीज टू किंगडम, यस, ये बात आपकी हो गई। नेक्स्ट अपन करते हैं question number 33, genus represent. निम्न में से आप वंश किसे कहेंगे? Genus represent an individual plant और एनिमल, नो। एक कलेक्शन ऑफ प्लांट एनिमल, क्या प्लांट एनिमल का कलेक्शन हो सकता है? प्लांट प्लांट का भी कलेक्शन नहीं हो सकता है। अगर अपन देखें तो एक group of closely related species of plant और एनिमल, चाहे वो तो प्लांट या एनिमल में किसी का, यानी group of closely related species, उसको आप क्या कहेंगे कि भाई आप जानते हो कि उसको आप जीनस कहेंगे। जैसे पैंथ्रा क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज का एनिमल में ग्रुप है और सोलेनम प्लांट का है, सोलेनम ट्यूब्रोसम है, मेलोंजिना है, नाइग्रम है। तो यहां आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 34, all living organism are linked to one another because, सभी सजीव एक दूसरे से जुड़े होते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है फर्स्ट चैप्टर का, है ना, क्योंकि देखो चाहे प्रेजेंट के ऑर्गेनिज्म या पास्ट के हो, प्रेजेंट के या फ्यूचर के हो, अपन सब एक कॉमन जेनेटिक मटेरियल को शेयर करते हैं, that is DNA, but varying degree. आप ऐसा अच्छा क्वेश्चन आता है, they have common genetic material of the same degree, no. They share common genetic material but to varying degree, बिल्कुल करेक्ट। और क्या सभी में कॉमन सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है? नहीं। तो आप देखते हैं कि इस प्रकार आपका आंसर सेकंड हो गया है। नेक्स्ट देखिएगा question number 35, which of the following is a defining characteristic of living organism. निम्न में से कौन सा सजीवों का एक ऐसा विलक्षण है जिसके आधार पर उसका परिभाषा दी जाती है, डिफाइनिंग जो प्रॉपर्टी होती है। तो अच्छा क्वेश्चन है, NCERT एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ये मैं आपको बता देता हूं। और आप समझ सकते हैं कि ग्रोथ नहीं, एबिलिटी टू मेक साउंड हो ही नहीं सकता, रिप्रोडक्शन नहीं, response to external stimuli mean हो गया कॉन्शियसनेस, अरे भाई भाई उद्दीपन चाहे फिजिकल हो, केमिकल हो, बायोलॉजिकल, उनको एक्सेप्ट करना, उनके प्रति रेस्पॉन्स देना। तो आप समझ सकते हैं कि कॉन्शियसनेस जो एक लिविंग सेल की भी प्रॉपर्टी होती है, तो आप जानते हैं कि फोर आंसर आपका हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 36, match the following and choose the correct option. निम्नलिखित का मिलान कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो फैमिली है यहाँ पर आप देखिएगा कि फैमिली सोलेनेसी है भी, क्लियर है। किंगडम, तो किंगडम आप देखिएगा यहाँ प्लांटी है, ठीक है। ऑर्डर, तो ऑर्डर आप समझ सकते हो कि सॉरी सॉरी ये क्वेश्चन 36, ऑर्डर यहाँ देखिएगा कि ऑर्डर आपका है पोलिमोनियल्स है, ठीक है। स्पीसीज के स्पीसीज आप समझ सकते हो कि ट्यूबरोसम है और जीनस सोलेनम है। भाई आपको निम्नलिखित का मिलान कीजिए सही विकल्प। तो देखिएगा बच्चों की जो कुल है ना, कुल वो सोलेनेसी फैमिली होती है ना, पोटैटो फैमिली सोलेनेसी, और वो प्लांटी किंगडम हो गया, और ऑर्डर जो गण है वो आप समझ सकते हो कि पोलिमोनियल्स हो गया, और वंश वो पहले स्पीसीज जाति ट्यूबरोसम हो गया, और वंश आपका क्या हो गया, सोलेनम। तो देखिएगा इसमें यहाँ पर ए, तो ए का क्या है फोर, सॉरी ए का क्या है फाइव, तो ए का फाइव है, ए के फाइव का ऑप्शन एक ही है। फिर बी का क्या हो गया फोर हो गया अभी, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 37, the five kingdom classification of propose by, आ गया ना, पहले ही करा दिया R H Whittaker an American taxonomist, सारी बातें आ गई। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, biological concept Ernst Mayr, two kingdom Carolus Linnaeus, binomial nomenclature Carolus Linnaeus, five kingdom classification R H Whittaker, yes और नो, क्लियर। और आप समझ सकते हो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन लीनियस, लेकिन नेचुरल जॉर्ज बेंथम और जोसेफ डाल्टन हुकर। बहुत सारे क्वेश्चन आप तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा 38, organism living salty area are called as, लवणीय क्षेत्र में जो पाए जाने जीव क्या कहलाते हैं? तो आप देखते हैं कि मिथेनोजेंस नो, ये तो जो मार्सी रीजन में होते हैं, या फिर आप जानते हो कि गट ऑफ रूमिनेंट्स, और हेलोफिल्स ये बिल्कुल करेक्ट है। हेलियोफाइट्स ये तो आप जानते हो कि प्रकाश में उगने वाले, लाइट को लव करने वाले प्लांट होते हैं, और थर्मोएसिडोफिल्स नहीं होगा। सेकंड आपका आंसर होगा। नेक्स्ट अपन लेते हैं question number 39, naked cytoplasm, multinucleated and saprophytic are the characteristic of, अनावर्त कोशिका द्रव्य बहुकेंद्रित मर्थजीवी किसके अभिलक्षण है? तो प्यारे स्टूडेंट यहाँ देखिएगा मोनेरा नो प्रोटिस्टा, और प्रोटिस्टा में भी किसके, तो स्लाइम मोल्ड, ये Best हो गए, सारे प्रोटिस्ट के थोड़ी हैं, तो आंसर क्या हो गया फोर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 40, an association between roots of higher plant and fungi. आप देखते हैं प्यारे बच्चों जिम्नोस्पर्म में जो रूट होती है जनरल टैप रूट होती है, फिर वहां दो मॉडिफिकेशन है कि association of fungi with root of higher plant mycorrhiza, तो वहां पाइनस और पाइनस यहाँ फंगल हाइपी है जो एब्जॉर्प्शन एरिया को इंक्रीज कर देते हैं। ग्लोमस होता है फास्फोरस एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, जानते हो ना, ग्लोमस फास्फोरस एब्जॉर्प्शन बढ़ाता है, सरफेस एरिया यहाँ बढ़ गया, क्लियर। और यहाँ पर बात करें कि, अ, increase tolerance to salinity condition या जो, अ, ड्राई कंडीशन होती है तो पाइनस में, तो ये माइकोराइजा आंसर हो गया। इसके अलावा वहाँ जो कोरेलर रूट दे रखा है साइकस में, वहाँ बीजीए का एसोसिएशन है, एन टू फिक्सेशन के लिए वो मॉडिफाई हुई है। देखिएगा तो क्वेश्चन आपका माइकोराइजा हो गया और अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा 41, a dikaryon is formed when, dikaryon कब? देखो बच्चों की फंजाई के अंदर ड्यूरिंग द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन प्रोसेस होती है, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी और मियोसिस। हैप्लोइड सेल्स होती है, पहले प्लाज्मोगेमी, ओनली प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म फ्यूज होता है टू हैप्लोइड गैमेट सेल्स का या सेक्स सेल का। अब अगर न्यूक्लियाई फ्यूज हो जाए तो कैरियोगेमी, अगर न्यूक्लियाई फ्यूज उनमें डिले हो जाए, डिले कैरियोगेमी, तो एन प्लस एन, वो आपका जो, अ, टू न्यूक्लियाई पर सेल और वो एन प्लस एन, वो आपका टू डिफरेंट न्यूक्लियाई पर सेल, तो वो डाइकैरियन है। Clear. When karyogamy is delay, yes, तो देखिएगा meiosis arrested, no, the two haploid nuclei do not fuse immediately. हाँ बिल्कुल सही कि सेल तो दो फ्यूज हो गई, जैसे ये फंगल हाइपी है, सेप्टेड यूनिट, ये फंगल हाइपी है, अब ये दोनों सेल तो फ्यूज हो गई बट न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं हुई, तो न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं हुई तो पर सेल टू न्यूक्लियाई हो गई। क्लियर। तो आप जानते हो कि आंसर सेकंड हो गया, साइटोप्लाज्म डज नॉट फ्यूज, नहीं साइटोप्लाज्म फ्यूज हो गए, तो ये आपका आंसर सेकंड हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 42, contagium vivum fluidum was proposed by, ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि वायरस में जो वायरस टर्म है वो तो पाश्चर ने, बट आप जानते हो कि एक्चुअल डिस्कवरी बाई इवानोव्स्की, और आप देखते हैं कि वहां, अ, जो स्टानले ने उसका क्या किया था, क्रिस्टलाइजेशन किया था। और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन कि जो कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम था, अ, संक्रामक जीवित तरल जो है, इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड है ना, कंटेजियम आप जानते हो कि जो इन्फेक्शियस है वायुवम और ये आपका फ्लूइडम लिविंग है ना, आप समझ सकते हैं। तो ये किसने दिया था, ये एम डब्ल्यू बीजेनेरेक ने दिया था, हाँ या ना। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 43, association between mycobiont and phycobiont, आया ना, mycobiont and phycobiont, algae fungi, तो आप समझ सकते हो कि देखिएगा एल्गी और जो फंगई का एसोसिएशन होता है, एल्गल पार्टनर को फाइकोबायोंट, माइकोबायोंट, और आप समझ सकते हैं कि इससे इसको बेनिफिट है कि फूड प्रोवाइड करता है, और इससे इसको क्या बेनिफिट है कि पूरा जो प्रोटेक्शन है या एब्जॉर्प्शन एरिया वो किसका है, फंगई का। क्लियर। तो यहां इसको अपन बोलते हैं लाइकेन। अच्छा क्वेश्चन। नेक्स्ट आप देखिएगा 44, with respect to fungal sexual cycle choose the correct sequence of events. कवक की लैंगिक चक्र संदर्भ में घटनाओं का सही क्रम। तो आप जानते हो सबसे पहले टू हैप्लोइड गैमेट या सेक्स सेल फ्यूज होती है, प्लाज्मोगेमी। अब अगर न्यूक्लियाई इमीडिएटली फ्यूज हो गए तो, तो प्लाज्मोगेमी और तुरंत ही कैरियोगेमी, इमीडिएट कैरियोगेमी, देन फिर टू एन, देन मियोसिस हो गया, क्योंकि वो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल शो करते हैं, जाइगोटिक मियोसिस। लेकिन आप जानते हो कि अगर कैरियोगेमी डिले हो गई तो डाइकैरियन आ गए, बट प्लाज्मोगेमी देन कैरियोगेमी और मियोसिस। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 2024 में आ सकता है। तो प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी और मियोसिस।
थर्ड आंसर आपका हो गया। नेक्स्ट देखिएगा question number 45, viruses are non cellular organism but replicate themselves once they infect the host cell, to which of the following kingdom viruses belong. विषाणु अकोशिक जीव होते हैं लेकिन पोषक कोशिका में एक बार संक्रमण करने के बाद अपनी प्रतिकृति बना लेते हैं। विषाणु का संबंध किस जगत से माना जाए? बच्चों आप जानते हो कि viruses are inert outside host cell, host cell के बाहर वो इनर्ट होते हैं और can not culture in artificial culture medium, और लेबोरेटरी में आर्टिफिशियल कल्चर मीडियम वो कल्चर नहीं कर सकते क्योंकि वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है उनका, वो 100% लिविंग नहीं है, कंप्लीट स्ट्रक्चर ऑफ सेल उनमें नहीं है, ना मेम्ब्रेन है, ना साइटोप्लाज्म है, ना प्रोटीन मशीनरी, आइदर आरएनए और डीएनए। लेकिन जैसे ही वो एक बार होस्ट सेल को इन्फेक्ट करते हैं तो फिर होस्ट सेल की मशीनरी को वो अपटेक कर लेते हैं या फिर उसको पूरा हाईजेक कर लेते हैं और फिर अपना कॉपी तैयार करते हैं। लेकिन फिर भी फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में वायरस विरोइड को किसी किंगडम में प्लेस नहीं दिया गया है। ये एक डीमेरिट भी आर एच विटेकर ने भी बताया। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा आता है। और आप जानते हैं कि वायरस विरोइड एंड लाइकेन, तो लाइकेन लिविंग है बट लाइकेन में दो का एसोसिएशन है, किसी एक का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, तब लाइकेन को भी इंक्लूड नहीं किया गया। बट वायरस विरोइड तो आप जानते हैं कि आउटसाइड होस्ट ये इनर्ट पार्टिकल है, इसलिए नहीं, तो आप समझ सकते हैं कि किसी भी किंगडम में नहीं रखा गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 46, member of phycomycetes are found in, phycomycetes के सदस्य पाए जाते हैं तो एक्वेटिक हैबिटेट्स में, क्लियर, ऑन डिकेइंग वुड और moist and damp place, correct है, as obligate parasite on plant. तो आप जानते हैं कि सारी बातें सही है कि कुछ फाइकोमाइसिटीज को एल्गल फंजाई कहते हैं, तो some member of phyco in aquatic habitat भी है, ऑन डिकेइंग वुड भी है, NCERT लाइन है, मोस्ट एंड डैम्प प्लेसेस भी है, और ऑब्लिगेट पैरासाइट है ही एल्बुगो कैंडिडा जो ऊमाइसिटीज का मेंबर है। यस, तो यहाँ ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 47, ascospore are produce, आप जानते हो इन एस्कोगोनियम या फिर एंड बेसिडियोस्पोर आर प्रोड्यूस, तो तुम्हें पता है बच्चों, देखिएगा जो एसेक्सुअल स्पोर होते हैं वो भी दो टाइप के, एंडोजेनसली और एक्सोजेनसली। एंडोजेनसली में भी फ्लैजिलेटेड तो जूस्पोर, नॉन फ्लैजिलेटेड तो स्पोरेंजियोस्पोर, और एक्सोजेनसली कोनिडिया। अब फाइको में तो दोनों होते हैं, मोटाइल और नॉन मोटाइल, बट एंडोजेनसली, और एस्को में एक्सोजेनसली एसेक्सुअल, बट बेसिडियो में एसेक्सुअल होती नहीं है। और जो सेक्सुअल स्पोर है वो एस्को में एंडोजेनसली बट बेसिडियो में एक्सोजेनसली। एस्कोस्पोर एंडोजेनसली होते हैं और बेसिडियोस्पोर कहां होते हैं, एक्सोजेनसली आपके होते हैं। तो देखिएगा यहां पर ए एंडोजेनसली, बी बेसिडियम हो गया, एक्सोजेनसली ऐसे नहीं। आप जानते हैं कि ये एंडोजेनसली एस्कस और आप जानते हो कि एक्सोजेनसली और बेसिडियम। तो आप देखें कि यहाँ क्वेश्चन क्या है बच्चों, एस्कोस्पोर आर प्रोड्यूस्ड, क्लियर, Endogenously in ascus and basidia produce endogenously on the basidium. ऐसा आपका आंसर होगा सर। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कि भाई which bacteria are most abundant in nature, कौन से जीवाणु नेचर में मोस्ट अबंडेंट है? केमोसिंथेटिक नहीं, ऑटोट्रॉप तो बहुत कम है, ऑटोट्रॉपिक नहीं, हेटेरोट्रॉपिक बैक्टीरिया। हाँ, हेटेरोट्रॉप में फिर सेप्रोट्रॉप है, बट जब यहाँ आंसर हेटेरोट्रॉप ही दे दिया तो आप समझ सकते हो कि ये लाइन NCERT के थर्ड आपका आंसर हो जाएगा, पहले भी आपको बताया है। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा बच्चों 49, fungi prefer to grow in, कि कवक अधिक उगना कहाँ पसंद करते हैं? आप जानते हो रेनी सीजन उनका Best ग्रोइंग सीजन है और फंजाई प्रीफर करते हैं वार्म और ह्यूमिड प्लेस पे, वार्म और ह्यूमिड। तो ये देखिएगा वार्म और ह्यूमिड कि टेम्परेचर भी हाई होना चाहिए और मॉइस्ट कंडीशन भी होनी चाहिए, तभी तो रेनी सीजन में वार्म भी होता है और मॉइस्चर भी खूब होती है, तो वो Best है। यहाँ देखिए कूल और डैम्प पॉसिबल नहीं, वार्म दे दिया लेकिन ड्राई तो पॉसिबल ही नहीं है, शुष्क। और फिर यहाँ देखिए वार्म और ह्यूमिड, यहाँ वार्म दे दिया लेकिन शेडी एरियाज दे दी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे Best वार्म और ह्यूमिड। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 50, select incorrect statement, गलत कथन का चयन कीजिए। Diatom are the chief producer of the ocean, बिल्कुल डायटम डेस्मिड चीफ प्रोड्यूसर, NCERT की लाइन है। और the wall of the diatom embedded with large protein particle, गलत, यहाँ होता है सिलिका पार्टिकल्स, ये मैं पहले ही समझा चुका हूं आपको, मैं ध्यान है ना, silica particle, silicaceous cell, pustule. Diatom have left behind large amount of cell wall deposit in their habitat, this accumulation over billion year referred to diatom earth, बिल्कुल सही है। Diatom desmid including phytoplankton, chrysophyte, ये भी बिल्कुल सही है। तो गलत कथन इनकरेक्ट आपका क्या हो गया, प्रोटीन का इनकरेक्ट हो गया, second statement, second. Yes, next आप देखिएगा 51, select incorrect statement in reference of fungi, कवक के संदर्भ में गलत कथन का चयन कीजिए। Most fungi are heterotrophic and absorb insoluble organic matter from dead substrate, hence are called saprophyte. तो बच्चों देखो यहाँ छोटी छोटी बातों में भ्रमित किया गया, NCERT लाइन है, ये यहाँ सोल्यूबल होता, ये यहाँ घुलनशील होता, घुलनशील तो ये करेक्ट हो जाता। बच्चों आपको पता है most of fungi, all fungi heterotroph और मोस्ट ऑफ सेप्रोट्रॉप है, तो आउटसाइड द बॉडी वो डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करते हैं, और जो डेट्राइटस में कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सेलुलोज को ग्लूकोज में और प्रोटीन को अमीनो एसिड में, तो इनसोल्यूबल को सोल्यूबल में कन्वर्ट करते हैं, फिर एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन पहले ही बता चुके हैं अपन। लेकिन मैंने यहाँ NCERT के अंदर सोल्यूबल को क्या कर दिया, इनसोल्यूबल, और उसको मैंने क्या करवा दिया, गलत करा दिया। ध्यान देना है ना, अरे बोलो। फिर fusion of protoplasm between two motile और नॉन मोटाइल गैमेट्स कॉल्ड प्लाज्मोगेमी, दो चल या अचल युग्मकों के प्रोटोप्लाज्म क्या कहलाती है, प्लाज्मोगेमी, करेक्ट है। Sporozoan have an infectious spore like stage of life cycle, sporozoan में कोई ना कोई भाई स्पोर लाइक स्ट्रक्चर इन्फेक्शियस होती है, प्लाज्मोडियम अपन देखते हैं। Yes, some unicellular fungi like yeast are used to make bread and beer. कुछ एकोस की जैसे यीस्ट ब्रेड और बियर बनाने में प्रयुक्त होते हैं, समझते हो ना आप। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट ही आपका क्या हो गया, क्या पूछा है, ध्यान से सुनना, इनकरेक्ट क्वेश्चन पे जाना, गलत खत्म। यस, नेक्स्ट अपन देखते हैं 52, instead of a cell wall a protein rich layer called pellicle present in, किसमें कोशिका भित्ति की जगह पेलिकल कहलाने वाली प्रोटीन की एक प्रचुर परत पाई जाती है। तो आप जानते हैं यूग्लिनोइड में सेल वॉल नहीं होता है, हायर प्लांट की तरह पिगमेंट है, फ्रेश वाटर स्टेगनेंट वाटर में ये रहते हैं और वहां पेलिकल, यहाँ तो सेल वॉल है, यहाँ भी सेल वॉल है, बट काइटिन की यहाँ भी सेल वॉल है। तो क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा 53, in which organism the cell wall form two thin overlapping cell which together fit soap box. तो पहले बता दिया एपिथीका और hypotheca, soap box like resemble like soap box. तो क्या है बच्चों, diatom desmid, chrysophytes, chrysophytes. Yes, next आप देखिएगा 54, select the wrong statement about rules of binomial nomenclature. नामकरण की द्विनाम पद्धति के बारे में गलत कथन का चुनाव कीजिए। तो name of the author appear after the specific epithet and written abbreviated form, बिल्कुल सही है। जैसे कि ये अच्छा क्वेश्चन आया था, मैंजीफेरा, मैंजीफेरा इंडिका लिन, ये लो जी लिन डॉट जो आता है, क्लियर। आप समझ सकते हैं both word in a biological name when hand written are jointly underlined, गलत, सेपरेटली अंडरलाइंड, दोनों अलग अलग अगर हाथ से लिखे होंगे तो सेपरेटली अंडरलाइंड होंगे, और if printed in italics, yes और नो। और biological name are printed in italics to indicate the Latin origin, बिल्कुल correct. Biological name are Latinized और derived from Latin irrespective of their origin, बिल्कुल हाँ है ना। तो यहाँ क्या पूछा फिर वही रॉन्ग स्टेटमेंट, तो रॉन्ग जॉइंटली क्या रॉन्ग हो गया सेकंड, आंसर क्या हो गया सेकंड, करेक्ट बच्चों, मन लगाकर आंसर करना है। 55 larger animal like bird mammals are usually stuffed and preserved in, तो ये भी बच्चों डिलीटेड पोर्शन है, लेकिन ध्यान देना है, क्वेश्चन आ जाता है, बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, जार होते हैं, उनके अंदर फॉर्मेलिन भरा जाता है और जो डेड प्लांट या एनिमल स्पेसिमेन डुबो के रखा जाता है लॉन्ग टाइम के लिए। तो यहाँ लार्जर एनिमल लाइक बर्ड को भी, मैमल्स को भी स्टफ्ड और प्रिजर्व किया जाता है। तो प्रिजर्वेशन जो होता है वो क्या है बेटा, म्यूजियम। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा पेलिस और पेंथ्रा, दो बच्चों जीनस है, तो पेलिस और पेंथ्रा फेलेडी फैमिली का हो गया। यस, सोलेनेसी कॉन्वोलसी, तो ये पॉलीमोनियल्स हो गया। क्या हो गया, पॉलीमोनियल्स। तो बच्चों देखोगे यहाँ आंसर फोर है कि नहीं, फेलेडी और पॉलीमोनियल्स।
क्योंकि ये जीनस है, इससे फैमिली बन गई, ये दो फैमिली से क्या बन गया, ऑर्डर। यस और नो। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 57, choose correct option. तो देखिएगा यहाँ करेक्ट ऑप्शन की बात करते हैं तो यहाँ कॉमन नेम मैन है, genus Homo, family Hominidae, house fly Musca Muscidae, आप समझ सकते हैं। और फिर ऑर्डर क्या है, ऑर्डर यहाँ पर डिप्टेरा, मैंगो, मेंजीफेरा, एनार्कडेसी, और फिर यहाँ ऑर्डर क्या है, सेप्नेडल्स। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट पे आते हैं कि भी मैन और फिर फैमिली होमोनिडी आ जाएगा, तो होमोनिडी हो गया। फिर बी पे डिप्टेरा ऑर्डर आ जाएगा, सही है। सी पे सेप्नेडल्स आ जाएगा, सही है। और डी पे क्या आ जाएगा, पोएसी फैमिली आ जाएगी, हाँ है ना। तो देखिएगा कि यहाँ आंसर आपका क्या हो रहा है, थर्ड। क्या आंसर हो रहा है, थर्ड। नेक्स्ट आप देखिएगा the word taxon refers to, taxon किसको दर्शाता है बच्चों, साइंटिफिक नेम ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, नहीं। Taxonomic group of living organism which represent a specific taxonomic category, बिल्कुल एक स्पेसिफिक कैटेगरी को, नॉट कैटेगरी, स्पेसिफिक कैटेगरी, जैसे पेंथ्रा है या फिर चाहे मैमेलिया एक आप जानते हो क्लास है, या जैसे इंसेक्टा है क्लास जो आप जानते हो थ्री पेयर जॉइंटेड लेग पर आप रिप्रेजेंट कर जाते हो, हैं, मतलब आइडेंटिफाई कर जाते हो, सॉरी। तो आप समझ सकते हो ये सारी बातें आपके सामने हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा तो पर्टिकुलर टैक्सोन एक पर्टिकुलर कैटेगरी को, एक निश्चित कैटेगरी को शो करता है बच्चों। नेक्स्ट आप देखिएगा 59, photo period affect reproduction in seasonal breeder of, दीप्त काल ऋतु प्रजनन करने वाले प्रजनन को प्रभावित करता है, प्लांट और एनिमल दोनों में बेटा, जो डे लेंथ होती है दोनों में इंपॉर्टेंट होती है, क्लियर। तो यहाँ बहुत हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा, एक class is formed by combining several, वर्ग का निर्माण होता है फाइलम से, ऑर्डर से, फैमिली से, तो आप भी जानते हो स्पीसीज, तो group of correlated species represent genus, group of correlated genus represent family, group of correlated family order, और कोरिलेटेड ऑर्डर क्लास। यस, तो आप जानते हो कि ऑर्डर्स आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 61, which of the following statement are regarding the response of living organism to external stimuli is correct. बाहरी उद्दीपनों के प्रति जीवित जीवों की प्रतिक्रिया के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है? The external environment stimuli can be physical, chemical, biological. कि बाहर से कोई भी जो उद्दीपन है, स्टिमुलाई है, वो फिजिकल भी हो सकता है, केमिकल भी, बायोलॉजिकल भी, NCERT लाइन है। All organism from the prokaryote to the most complex eukaryote can sense and respond external stimuli, क्योंकि ऑल लिविंग की प्रॉपर्टी है, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। और फिर आपको बात है consciousness and response to external stimuli is the defining property of living organism. बिल्कुल सारे सही हैं बच्चों, ऑल ऑफ दीज यहाँ पर आंसर हो जाएगा। सारे तरह के क्वेश्चन दिए गए हैं, है ना। तो अब नेक्स्ट देखिएगा जो क्वेश्चन है 62, read the following statement and select the correct option. निम्न कथनों को पढ़े और सही विकल्प का अपन को चुनाव करना है बच्चों। तो देखिए यहाँ the collection of actual specimen of plant and animal species essential is the primary source of taxonomical studies. ये बहुत अच्छा है भाई, ये टूल्स टूल्स हटे बेटा, वो डिलीट पोर्शन नहीं हुआ है जो आपको इनिशियल लाइंस दे रखी नीड ऑफ क्लासिफिकेशन के बाद में। तो यहाँ देखिएगा कि the collection of actual specimen of plant animal species essential and the primary source of taxonomic studies, कि पादप और जंतुओं की प्रजातियों के वास्तविक नमूनों का संग्रह आवश्यक है और वर्गीकरण अध्ययन का ये प्राइमरी सोर्स है बच्चों। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फिर taxonomic studies of various जो plant animal and other organism are useful in agriculture forestry industry, ये NCERT की लाइन है। तो यहाँ ए और बी दोनों ही करेक्ट है, ए और बी दोनों ही क्या है बच्चों, करेक्ट है। नेक्स्ट देखिएगा जो question number 63, two kingdom system of classification did not distinguish between all of the given except, भाई किसको छोड़कर दो जगह प्रणाली में अंतर भाई नहीं कर पाया। तो देखिएगा कि फोटोसिंथेटिक एंड नॉन फोटोसिंथेटिक, ठीक है, eukaryote and prokaryote, plant and animal, yes हाँ प्लांट एनिमल में उसने सेपरेट कर दिया था। देखो बच्चों टू किंगडम ना तो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट को अलग कर पाया, प्रोकैरियोट यूकैरियोट साथ ही थे, Can not differentiate between prokaryote और यूकैरियोट। यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर भी साथ थे, और जो हेटेरोट्रोफ है नॉन फोटोसिंथेटिक वो फोटोसिंथेटिक साथ था, फंजाई, हाँ है ना। लेकिन आप जानते हो प्लांट एनिमल तो एक बार के लिए सेल वॉल की प्रेजेंस में ऐसे अलग अलग उसने किया था। तो आप समझते हो कि यहाँ पर आंसर थर्ड आपका हो जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 64, read the following statement and select the correct option. निम्नलिखित कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चयन कीजिएगा। Bacteria as a group show most extensive metabolic diversity, बिल्कुल करेक्ट है। जीवाणु एक ऐसा समूह है, पहले भी आया, सर्वाधिक उपापचयी विविधता, क्योंकि स्वपोषी में भी प्रकाश स्वपोषी, रसायन स्वपोषी यानी फोटोसिंथेटिक में भी फोटोसिंथेटिक, कीमोसिंथेटिक, और फिर हेटेरोट्रोफ के भी सेप्रोट्रोफ, पैरासाइट है ना, सिम्बायोंट, ऐसी बात है। तो आप जानते हैं बच्चों, फिर देखिए कि बैक्टीरिया में भी फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोपिक और कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रोपिक, ये भी करेक्ट है, कोई एक्सप्लेनेशन करेक्ट है। तो यहां भी देखो दोनों स्टेटमेंट बच्चों क्या है, करेक्ट है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 65, mark the odd one in reference of methanogens, कि मिथेनोजन के रेफरेंस में आप ओड वन को आप लीजिएगा कि found in the guts of ruminant, clear है, या तो मार्सी रीजन में या गट ऑफ रूमिनेंट्स, तभी तो बायोगैस प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, और responsible for production of methane biogas, बिल्कुल correct. Live in some of the most harsh habitat, हाँ मार्सी रीजन में रहते ही है। Have cell wall structure same as other bacteria, कि अदर बैक्टीरिया के सेम ही सेल वॉल, नो, आर्की बैक्टीरिया का ग्रुप है तो वहां तो कॉम्प्लेक्स सेल वॉल होता है बच्चों, पेप्टिडोग्लाइकन से मेडअप नहीं होता है। यस बच्चों, तो आप समझ सकते हो कि ये बात हो गई कि ओड वन, ओड वन की बात होगी, तो फोर आपका आंसर हो गया। 66 cyanobacteria are also referred to as, cyanobacteria को भी कहा जाता है। तो बच्चों आप जानते हो कि अब according five kingdom all prokaryote are including kingdom Monera. अब वहां दो ग्रुप हैं, आप समझ सकते हैं कि आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया। अब यू बैक्टीरिया में बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया, तो अब जो टू किंगडम में साइनोबैक्टीरिया को साइनोफाइसिया एल्गी, अब इनको आप जानते हैं कि फाइव किंगडम में कहाँ इंक्लूड किया, मोनेरा में। तो साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी भी, ये भी टर्म दी जाती है। नेक्स्ट आप देखिएगा 67, All of the following are function of heterotrophic bacteria except, निम्न में किस एक को छोड़कर सभी विषमपोषी बैक्टीरिया के कार्य हैं? तो देखो making curd from milk correct है, fixing nitrogen in legume rhizobium करता है करेक्ट है, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक ये भी करेक्ट है, फिक्सिंग एटमॉस्फेरिक कार्बन तो ये ये अपन बात रेखी नहीं है, वायुमंडलीय कार्बन का स्थिरीकरण ये तो आप जानते हो प्लांट या जो भी ऑटोट्रॉप्स होते हैं वो करते हैं। क्लियर। आप देखिएगा कि और यहाँ हेटेरोट्रॉप दिया है। 68 क्वेश्चन देखिए, सेलेक्ट रॉन्ग फॉर माइकोप्लाज्मा, तो यहाँ देखिए कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, ये तो करेक्ट है। जनरली आप जानते हो कि वो एरोब्स होते हैं बट वो फैकल्टेटिव एनारोब्स है कि normally respire aerobically but oxygen की एब्सेंस होगी तो स्विच कर लेंगे, एनारोब हो जाएंगे। तो आप जानते हो कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन सही है। कंप्लीटली लैक सेल वॉल ये भी करेक्ट है, वो तो स्मॉलेस्ट है सेल है लिविंग और सेल वॉल लेस है। पैथोजेनिक टू प्लांट एनिमल ये भी करेक्ट है। लार्जेस्ट मोनेरन ये रॉन्ग हो गया, मोनेरा में तो वो सबसे छोटे हैं भाई, लार्जेस्ट कैसे हो सकते हैं? तो आपसे पूछा रॉन्ग स्टेटमेंट, करेक्ट। हाँ प्यारे बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर 69, तो 69 question, find out incorrect statement regarding five kingdom classification. पांच जगत वर्गीकरण के संदर्भ में गलत कथन का आपको चयन करना है। तो देखिए students, all unicellular eukaryote are placed in Monera, ये लो जी पहला ही गलत हो गया, क्योंकि फाइव किंगडम में जो टाइप ऑफ सेल है तो जो भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन शो करते हैं तो all living which show prokaryotic organisation including kingdom Monera और all unicellular eukaryote including kingdom Protista irrespective their mode of nutrition. और फिर थ्री मल्टीसेलुलर यूकैरियोट के हैं, तो आप जानते हैं कि यहां आपको दे दिया यूकैरियोट तो वो मोनेरा में पॉसिबल ही नहीं है। All multicellular eukaryote are placed in three kingdom, ये करेक्ट है। All unicellular prokaryote are placed in Monera, ये भी करेक्ट है। अब आ गया ना मोनेरा के अंदर। और all multicellular autotrophic eukaryote are placed in Plantae, ये भी करेक्ट है। आपसे क्या पूछा है, इनकरेक्ट, तो फर्स्ट आपका इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिए बच्चों question number 70, mode of nutrition in Monera is, Monera में पोषण की विधि है। देखिए इस अर्थ पे मोस्ट एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी, सर्वाधिक उपापचय विविधता अगर कोई लिविंग ग्रुप दर्शाता है तो प्रोकैरियोट्स हैं, यानी मोनेरा है, ठीक है। तो वहां पर ऑटोट्रॉप भी है और ऑटोट्रॉप में भी फोटोसिंथेटिक यानी फोटोट्रॉप और कीमोसिंथेटिक यानी कीमो ऑटोट्रॉप। तो autotrophic only photosynthetic and saprotrophic, ये तो गलत हो गया, ओनली वर्ड आती। Autotrophic, chemosynthetic and photosynthetic and heterotrophic, saprotroph parasite, ये करेक्ट है। हेटेरोट्रोपिक, सेप्रोट्रोपिक और पैरासाइट ओनली, तो यहाँ ओनली हेटेरोट्रोप नहीं ऑटोट्रोप भी है। ऑटोट्रोपिक फोटोसिंथेटिक ओनली तो भी गलत हो गया। दिमाग लगाइएगा तो यहाँ सबसे Best आंसर क्या हो गया, सेकंड। क्या आंसर हो गया बच्चों, सेकंड आंसर हो गया। देखिए क्योंकि जो मोनेरा होते हैं या बैक्टीरिया जो होते हैं वो स्वपोषी भी हो सकते हैं यानी ऑटोट्रोपिक, और वो भी प्रकाश स्वपोषी भी, फोटोट्रोप और केमोसिंथेटिक ऑटोट्रोप भी हो सकते हैं, और हेटेरोट्रोप में सेप्रोट्रोप, पैरासाइट और सिम्बायोंट भी हो सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा 71, two kingdom classification system was given by, दो जगत वर्गीकरण प्रणाली आ गया ना, कैरोलस लीनियस, ठीक है। तो आ गया ना क्वेश्चन, पहले सारे क्वेश्चन बता चुका हूं मैं। नेक्स्ट आप देखिएगा 72, kingdom of unicellular eukaryote and unicellular prokaryote respectively, एक कोश के यूकैरियोट और एक कोश के प्रोकैरियोट के जगत हैं, तो all unicellular eukaryote Protista and Monera respectively word दिया है यहां पर बच्चों। पहले unicellular eukaryote and then unicellular prokaryote, एक कोश के यूकैरियोट जगत प्रोटिस्टा और प्रोकैरियोट किसमें होते हैं, मोनेरा में। तो आंसर क्या हो गया, थर्ड। नेक्स्ट देखिएगा question number 73, properties of tissues are not present in the constituent cells but arise a result of interaction among the constituent cell. It mean, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो फर्स्ट चैप्टर उसके पेज पे NCERT के जो आपके बहुत अच्छे क्वेश्चन आपको दिए हैं बच्चों। यहाँ देखिएगा कि ऊतकों के गुण कोशिकाओं में मौजूद नहीं होते बल्कि घटक कोशिकाओं के बीच परस्पर क्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होते हैं। इसका मतलब क्या है कि all tissue have identical functional property, properties are absent in cell, interaction do not occur at higher level of organism और all living phenomena are due to underlying interaction. तो ये देखिएगा सभी जीवित घटनाएं इंटरेक्शन के कारण। कि देखो ना कि टिश्यू में जो प्रॉपर्टी हो जिन सेल्स ने कॉन्स्टिट्यूट सेल मिलकर उसको बनाया है उनमें नहीं है, क्योंकि जब वो सेल ऑर्गेनाइज्ड हो रही तो इंटरेक्शन हुई तो न्यू प्रॉपर्टी अमर्ज होगी कि नहीं होगी, और नई प्रॉपर्टी हमेशा अमर्ज किससे होती है, ड्यू टू अंडरलाइंग इंटरेक्शन से। आंसर क्या हो जाएगा, 4। नेक्स्ट देखिएगा question number 74, dikaryon formation is characteristic of, dikaryon का निर्माण। देखो बच्चों फंजाई में ड्यूरिंग द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, लैंगिक जनन के दौरान तीन इवेंट होती है, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी, मियोसिस। फाइकोमाइसिटीज में तो जैसे ही दो हैप्लोइड सेल या गैमेट फ्यूज होते हैं, गैमेट सेल, तो इमीडिएटली प्लाज्मोगेमी के साथ ही कैरियोगेमी हो जाती है, तो वहां डाइकैरियन नहीं आता है। लेकिन एस्को और बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर प्लाज्मोगेमी हो जाती है बट कैरियोगेमी डिले, तो वहां डाइकैरियन फॉर्म होता है, एक इंटरवेनिंग पीरियड होता है, आप समझ सकते हो। तो वहां बहुत अच्छा क्वेश्चन आपको दे रखा है। तो यहाँ बच्चों देखो एस्को बेसिडियो फर्स्ट आंसर ही है, फाइको में नहीं, एस्को फाइको में नहीं, फाइको जाइगो में नहीं, यस और नो। नेक्स्ट आप क्वेश्चन देखिएगा 75, Deuteromycetes are called imperfect fungi और fungi imperfectly lack perfect sexual stage. जानते हो फंजाई के अंदर लोअर फंजाई फाइको, बट जितने लोअर फंजाई उनमें एडवांस सेक्सुअल मेथड्स हैं, और जो एडवांस फंजाई उनमें प्रिमिटिव सेक्सुअल मेथड है। रेट्रोग्रेसिव इवोल्यूशन बताया जाता है, यानी आप जानते हो कि कवकों में जो विकसित कवकों में तो आदिम विधियां लैंगिक जनन की, लेकिन जो निम्न कवक है लोअर फंजाई है फाइकोस में एडवांस है। बट एक ऐसा ग्रुप आता है जिसमें लैंगिक जनन की विधि भी ज्ञात ही नहीं है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नॉन नहीं है, फंजाई इंपरफेक्ट कहते हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज। तो आप जानते हो यहाँ देखिएगा कि ए और आर दोनों करेक्ट हैं, और यहाँ पर तो देखो both A and R true और both A and R true but R is not correct, no no, यहाँ पर आपका both A and R true but R is the correct explanation of A, ये बिल्कुल सही है क्योंकि fungi imperfecti lack perfect sexual stage. Yes और नो, ध्यान दीजिएगा बच्चों। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 76 की, which of the following are character of zygomycetes, निम्न में से कौन सा लक्षण जाइगोमाइसिटीज का है? तो बच्चों देखो फ्लैजिलेटेड जूस्पोर, क्लियर, और आप जानते हो कि presence of chitin cell wall, तो ध्यान दीजिएगा ये थोड़ा सा एक्सटेंसिव क्वेश्चन है लेकिन करना बहुत जरूरी है क्योंकि सेक्सुअल मेथड सारे फाइको में दे रखे हैं। देखिए बच्चों फाइकोमाइसिटीज जो क्लास है, ये जो फंगई की जो क्लासें होती है फंजाई की, फाइको हो, एस्को हो, बेसिडियो, इनको फाइको को और आगे सब क्लास में on the basis of sexual spore कि किस प्रकार के सेक्सुअल स्पोर फॉर्म हो रहे हैं उसके बेसिस पे आगे बांटा गया है। जैसे कि प्लाज्मोडियोफोरा है, काइट्राइडियोमाइसिटीज है, लेकिन दो मेन सब क्लास है ऊमाइसिटीज और जाइगो। एल्बुगो कैंडिडा है, एल्बुगो किसमें आता है? ऊमाइसिटीज में, और जाइगोमाइसिटीज में आपका क्या आता है? राइजोपस म्यूकर। क्यों बच्चों वहां देखिएगा कि जो एसेक्सुअल स्पोर में भी दे रखा है कि एंडोजेनसली प्रोड्यूस होंगे, लेकिन मे बी मोटाइल फ्लैजिलेटेड भी हो सकते हैं और नॉन मोटाइल। तो फ्लैजिलेटेड तो किसमें होते हैं? ऊमाइसिटीज एल्बुगो में, और नॉन फ्लैजिलेटेड एप्लेनोस्पोर स्पोरेंजियोस्पोर किसमें होते हैं? जाइगोमाइसिटीज राइजोपस में। और फिर जो सेक्सुअल मेथड है तो ऊमाइसिटीज के अंदर गैमेंटेंजियल कॉन्टेक्ट और ऊस्पोर बनेगा एल्बुगो में, और इधर आपका बनेगा गैमेंटेंजियल कोपुलेशन। ये जैसे गैमेंटेंजिया प्यूरिक प्रोगैमेंटेंजिया बन गए, और आप समझ सकते हैं कि ये प्रोगैमेंटेंजिया है, और ये पास पास आए और फिर फ्यूज हो गए गैमेंटेंजिया, क्लियर। तो गैमेंटेंजियल कोपुलेशन और जाइगोस्पोर फॉर्म होता है। हाँ, ऊमाइसिटीज में फंजाई में मोस्ट ऑफ में काइटिन की सेल होती है, बट ऊमाइसिटीज में सेलोजिक, बट जाइगो में तो काइटिन की होती है। यहाँ से जाइगोमाइसिटीज पूछा है तो फ्लैजिलेटेड जूस्पोर पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि जाइगो के लाइफ साइकिल में कोई मोटाइल स्ट्रक्चर है ही नहीं। और presence of chitin cell wall correct है, formation of zygospore during sexual reproduction, लैंगिक जनन के दौरान युग्माणु बनते हैं, जाइगोस्पोर बनते हैं, करेक्ट है। Reproduction by gametangial copulation, yes और नो, क्लियर, तो ये भी करेक्ट है। युग्मकदानी मैथुन, तो ये देखिएगा कि यहाँ आप ए को छोड़ दो, बाकी बी सी डी, आंसर 4 हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 77, in ascomycetes conidiophore are unbranched always. Ascomycetes में हमेशा कोनिडियोफोर अशाखित होता है, गलत बात, कभी कभी ब्रांच्ड भी हो सकता है, शाखित हो सकता है। और ascomycetes include Aspergillus, Claviceps and Puccinia, गलत बात, पक्सीनिया तो बेसिडियो में आएगा भी, तो यहाँ ए और आर दोनों ही इनकरेक्ट है, फॉल्स है। देखिएगा, देख रहे हैं आप, तो आप जानते हो, सॉरी ए टू ये तो गलत हो गया ना, ये नहीं है, आ, मतलब both A and R false, यानी फोर्थ आंसर आपका होगा।
कौन सा होगा? फोर्थ। क्लियर। नेक्स्ट देखिएगा बच्चों 78, read the following statement A to D. In fungi plasmogamy always occur between non motile gamete. गलत, ऑलवेज गलत हो गया यहाँ पर। ये तो कितना अच्छा क्वेश्चन ऑलवेज के कारण। जनरली ये दे रखा है कि in fungi plasmogamy occur between motile और नॉन मोटाइल गैमेट्स। क्लियर, ये लाइन NCERT का है। फिर fungi usually show haplontic life cycle, ये बिल्कुल करेक्ट है। Zygotic meiosis haplontic life cycle show करते हैं क्योंकि हैप्लोइड सेल्स होती है, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी, फिर टू एन न्यूक्लियस, फिर मियोसिस होता है। ये pyrenoid are storage bodies in algae in which starch core surrounded by protein, ये गलत हो गया क्योंकि पायरेनोइड के अंदर तो सेंटर प्रोटीन का होता है, सेंटर प्रोटीन का होता है, और आप समझ सकते हैं कि ये स्टार्च शीथ होती है। क्लियर। और आप जानते हो sporangiospore and conidia are endogenous and exogenous original, बिल्कुल सही है कि उत्पत्ति में बीजाणुधानी बीजाणु स्पोरेंजियोस्पोर एंडोजिनसली होते हैं और कोनिडिया क्या होते हैं, एक्सोजिनसली आपके होते हैं। तो देखिए वापस आइएगा आप, कवकों में प्लाज्मोगेमी ऑलवेज, तो ये रॉन्ग हो गया। जनरली आप जानते हैं ये करेक्ट हो गया, पायरेनोइड ये रॉन्ग हो गया, और D sporangiospore and conidia are endogenous and exogenous in origin respectively, ये करेक्ट हो गया। तो आप जानते हो क्लियर, यहां पर बी और डी करेक्ट है, तो टू स्टेटमेंट हो गए आपके। सेकंड आंसर आपका हो गया कि नहीं हो गया। नेक्स्ट अपन लेते हैं question number 79, which one of the following matches is correct. निम्न में से कौन सा मिलान सही है? तो फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस, बेटा ये पीवाईक्यू में बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। ये आप जानते हो कि उमाइसिटीज से जो एल्बुगो सब क्लास उमाइसिटीज ना, फाइकोमाइसिटीज, फंगई की क्लास फाइको की सब क्लास उमाइसिटीज से रिलेटेड है एल्बुगो और Phytophthora infestans. Late blight of potato और फेमाइन ऑफ आयरलैंड, आयरलैंड में अकाल पड़ा था, आलू में फचीती अंगमारी हुई थी। यस, तो ये आप जानते हो बच्चों की एसेप्टेट माइसीलियम है, ये तो सही है, लेकिन बेसिडियो नहीं है भाई। आप जानते हो कि ये यहां पर होता है फाइकोमाइसिटीज। अल्टरनेरिया सोलेनी जो अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटेटो करता है, क्लियर, ये यहां पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट और ड्यूटेरो, तो देखो पूरा सही बैठ रहा है, फंजाई इंपरफेक्टी और ये ड्यूटेरोमाइसिटीज से। यस, या म्यूकर रिप्रोडक्शन बाय कॉन्जुगेशन, ये तो सही है, बट एस को गलत। यहां पर तो क्या था फाइको, राइजोपस म्यूकर भी तो फाइको की जाइगोमाइसिटीज में आते हैं कि नहीं आते हैं। और यहाँ एगेरिकस तो पैरासिटिक, ये यहीं पे गलत हो गया, वरना ये तो सही था। तो देखो आंसर क्या हुआ, कौन सा मिलान सही है ये याद रखना, करेक्ट पूछा आपसे, तो ये है। सेकंड आप देखिएगा, नेक्स्ट आप देखिएगा 80 क्वेश्चन, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। तो नाइट्रीफाइंग कौन होते हैं भाई? कीमोसिंथेटिक होते हैं और नाइट्रीफाइंग होते हैं जो अमोनिया को पहले नाइट्राइट देन नाइट्रेट में कन्वर्ट करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि convert free nitrogen, no no ऐसा नहीं करेंगे। कन्वर्ट प्रोटीन, नो ये भी नहीं करेंगे। Reduce nitrate to free nitrogen, no ऐसा भी नहीं करेंगे। ऑक्सीडाइज अमोनिया टू नाइट्रेट्स, बिल्कुल करेक्ट, फोर आंसर। नेक्स्ट आप देखिए 81, which among the following are the smallest living cell known without a definite cell wall, pathogenic to plant as well as animal and can survive without oxygen। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, मस्त क्वेश्चन है।
हाँ है ना, कि आप देख पा रहे हैं कि भाई जो बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव कर सकते हैं, ये फैकल्टेटिव एनारोब्स है, नॉर्मली एरोबिकली रेस्पायर करते हैं। माइकोप्लाज्मा स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है और स्मॉलेस्ट मोनेरन है, या मोनेरन विदाउट सेल वॉल, सारे आप समझते हैं आंसर है। तो ये माइकोप्लाज्मा अच्छा क्वेश्चन है, पीवाईक्यू क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा 82, five kingdom classification is not based on, पांच जगत वर्गीकरण निम्न में से किस पर आधारित नहीं है? तो बच्चों आप जानते हो कि बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, थैलस ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर, भाई अच्छे से बता देता हूं। देखो फर्स्ट बेसिस है बेटा type of cell, prokaryote, eukaryote. Second basis है थैलस ऑर्गेनाइजेशन है, body organisation, unicellular, multicellular. Third है mode of nutrition. Mode of nutrition सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि holophytic autotroph plant, heterotrophic holozoic ingestion animal और हेटेरोट्रॉफिक एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन फंजाई। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे बेटा ये ओलंपियाड का क्वेश्चन है कि fungi were removed from kingdom Plantae on the basis of mode of nutrition in five kingdom classification only. पांच जगत वर्गीकरण के अलावा, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अलावा, only and only five kingdom classification में फंजाई को सेपरेट किंगडम दिया गया है, बाकी इससे पहले फंजाई प्लांट के साथ इंक्लूड थे। हाँ या ना? तो बच्चों आप समझ सकते हो कि यहाँ ये भी है, ये भी है, ये भी है, बट ग्रोस मॉर्फोलॉजी से कोई मतलब नहीं है। हाँ या ना? बोलो बच्चों, आकार की करेक्टर कोई मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर को बेसिस ही नहीं किया गया है ना। और फिर जो फाइव बेसिस हैं तो type of cell, thallus organisation, mode of nutrition, हाँ या ना। और आप समझ सकते हैं कि फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप है ही है, रिप्रोडक्शन और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा question number 83, which of the following statement is incorrect about the class Deuteromycetes. वर्ग ड्यूटेरोमाइसिटीज के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो बच्चों देखिएगा, they reproduce only by asexual spore conidia, ये केवल अलैंगिक बीजाणु कोनिडिया द्वारा जनन करते हैं, हाँ या ना। और आप समझ रहे हैं कि भाई क्या लिखा है, ड्यूटेरो, तो conidia spore. Mycelium is this fungi branch and septate possible है, they have only parasitic form, ये गलत है, इनकरेक्ट आपका हो गया ना, they have only parasitic form. अरे भाई ड्यूटेरो के अंदर तो अल्टरनेरिया चलो पैरासिटिक है, सोलेनी, लेकिन कोलेटोट्राइकम भी है, लेकिन ट्राइकोडर्मा ये बायो कंट्रोल एजेंट है। तो आप देखते हैं बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके सामने है कि they have only parasitic form, गलत हो गया भाई। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा वायरसेस। देखो बच्चों पहले विरोड का क्वेश्चन आया था, है ना। अब वायरसेस किस किस से बने होते हैं, तो न्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल है, न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन। भाई देखो न्यूक्लिक एसिड ओनली गलत, प्रोटीन ओनली गलत, प्रोटीन आरएनए गलत, आइदर आरएनए और डीएनए, और वो तो कैप्सिड होता है, प्रोटीन कोट कैप्सिड, और इनसाइड आइदर डीएनए और आरएनए। बोलो बच्चों, नेक्स्ट आप देखिएगा 85 question, match the following column and select the correct option. इनको स्तंभ को मिलाओ भी, तो देखो बच्चों सही कथन का चयन करो। एल्बुगो, तो एस्कोस्पोर, बेसिडोस्पोर, ऊस्पोर, तो एल्बुगो तो ऊमाइसिटीज है ना, जाइगो का। गैमेंटेंजियल कॉन्टेक्ट, युग्मकधानी संपर्क, ऊस्पोर ऊमाइसिटीज। न्यूरोस्पोरा एस्कोमाइसिटीज है तो एस्कोस्पोर। ब्रैकेट फंजाई बेसिडियो है तो बेसिडियोस्पोर। ये लो जी। तो ए, ए में क्या है, थर्ड, ए में थर्ड का आंसर दो है, ये भी और ये भी। लेकिन बी में क्या है, तो बी में आपका क्या है बच्चों, फर्स्ट। तो आप समझ सकते हैं फर्स्ट का आंसर यही है, सेकंड आंसर आपका होगा। नेक्स्ट आप देखिएगा 86, the chief producer of ocean, आ गया ना क्वेश्चन पीवाईक्यू का, तीन चार बार मैं पहले बोल चुका हूं। तो have silica deposit cell wall, ये सही है। Are absent in fresh water bodies, और have two flagella in vegetative stage, are prokaryote, no no diatom flagella नहीं होता है, एब्सेंट प्रेजेंट हो सकता है। फर्स्ट आंसर आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा sexual reproduction is absent in all of these except, किसको छोड़कर सभी में लैंगिक प्रजनन एब्सेंट होता है। अल्टरनेरिया, ड्यूटेरोमाइसिस, फंजाई इंपरफेक्टी नहीं होता। यूग्लिना परफेक्ट स्टेज उतनी नहीं होती। नोस्टॉक प्रोकैरियोट नहीं होता, गोनियोलेक्स में होता है। यस और नो, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 88, इन ये आपका मियोस्पोर आर प्रोड्यूस है ना, तो ये आपकी बात हो गई कि भाई किसमें, तो देखो कि जो एस्कोमाइसिटीज मैंने कहा था कि जो मियोस्पोर, क्योंकि देखो ना एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में तो माइटोसिस से स्पोर प्रोड्यूस होते हैं, माइटोस्पोर होते हैं, और सेक्सुअल में मियोस्पोर आपके होते हैं। तो आप यहाँ पर ऐसा हो जाएगा कि एस्परजिलस एंडोजिनसली बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि एस्कोमाइसिटीज है और जो एस्कोस्पोर एंडोजिनसली होते हैं, राइजोपस एक्सोजिनसली नहीं, एगेरिकस एंडोजिनसली नहीं, एक्सोजिनसली होते हैं, मोरिल्स एंडोजिनसली आपके होते हैं। हो गया ना आंसर, हाँ है ना बच्चों। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 89, state true और false of the following statement and choose the correct option. निम्नलिखित कथनों को सही, ट्रू या गलत बताइए और सही विकल्प का चयन कीजिएगा। तो all organism from prokaryote to the complex eukaryote can sense various change up to variable degree in their surrounding. Prokaryote से लेकर जटिल यूकैरियोट तक सभी जीव अपने परिवेश में अलग-अलग डिग्री तक विभिन्न परिवर्तनों महसूस कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। All properties of tissues are present in constitute cells, ये गलत है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूट सेल्स में नहीं होती, तो इंटरेक्शन का है भी। और आप समझ सकते हैं consciousness is the most obvious and technically complicated feature of all living, ये करेक्ट है। चेतना सभी जीवों का स्पष्ट और तकनीकी रूप से जटिल, मोस्ट ऑब्वियस सबसे पेचीदा स्पष्ट लक्षण क्या है बच्चों, कॉन्शियसनेस, और डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। और increase in mass and increase in number of the cells are twin character of growth in living organism, ये भी करेक्ट है भाई, हाँ या ना। तो देखिएगा कि ये, ये गलत हो गया ना। आपसे क्या पूछा है, अच्छा ट्रू और फॉल्स पूछा है या, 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 तो आप समझ सकते हो ए स्टेटमेंट आप समझ सकते हो ट्रू है, बी स्टेटमेंट क्या है बेटा फॉल्स है, सी ट्रू है और फिर ट्रू है, तो आप समझ सकते हो कि थर्ड आंसर हो जाएगा।
Yes और no? And the last question 90 question. देखिए स्टूडेंट्स आ गया ना अपना क्वेश्चन, पेपर पे आ गया ना, आप समझ सकते हैं 90 क्वेश्चन एगेरिकस, तो ये मशरूम ही तो Agaricus bisporus, basidiomycetes lack dikaryophase, no, dikaryon बनता है उसमें तो, बेसिडियो में तो प्लाज्मोगेमी के बाद कैरियोगेमी डिले होती कि नहीं होती है, इंटरवेनिंग पीरियड मध्यवर्ती अवस्था आती कि नहीं होती, डाइकेरियन है। सिनोसाइटिक हाइपी, नो, ये तो फाइको का है। प्रोड्यूस सेक्सुअल स्पोर एक्सोजेनसली, बिल्कुल करेक्ट है। लैक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये रॉन्ग है। बोलो भाई हाँ या ना, सारे क्वेश्चन हो गए कि नहीं हो गए? तो देखिए प्यारे स्टूडेंट्स, आप समझ सकते हैं कि ये NCERT के दो चैप्टर थे, लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। इतना लाइन टू लाइन NCERT और बिल्कुल सिंपल सा पेपर आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए। आप अपने आप अंदर से मजबूती, एक जुनून आप जगा लीजिएगा, CLC संग हो जाएगा, टीम CLC संग हो जाएगा। मैं बाबूलाल चौधरी, मेरे मोबाइल नंबर है nine four six one three five seven nine four six. कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कोई NCERT कॉन्सेप्ट नहीं आता है, एग्जाम्पलर को ढंग से पढ़िएगा, समरी को आप पढ़िएगा, लाइन टू लाइन को लर्न कीजिएगा। और प्यारे बच्चों, ये पेपर आप दोगे, पेपर देने के बाद आप समझ सकते हो कि अपना सॉल्यूशन पूरा जो यूट्यूब पे और इस पे अपन बात करें CLC Live App पे रहेगा। ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिएगा बच्चों, गारंटीड आपका जो माइनर में या जो आपके कोचिंग में कहीं पर भी आप और वहाँ स्कोर चल रहा है उससे पचास सौ नंबर आप हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी हंड्रेड मार्क्स आप सौ परसेंट इंक्रीज करेंगे। एनएमसी नेशनल मेडिकल कमीशन के अकॉर्डिंग ये पेपर है। और बच्चों देखो कि इसमें आंसर के अंदर आपको NCERT के पेज नंबर सारे लिखे गए, NCERT के पेज नंबर और फिर आपके आंसर की है। और बच्चों आपको बता दूं कि देखिएगा कि NCERT है, अब इस NCERT के अंदर ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि भाई लाइनें कहाँ कहाँ इंपॉर्टेंट है। जैसे व्हाट इज लिविंग के अंदर ये अपन सारी जो लाइन पढ़ते हैं, photo period affect reproduction, seasonal breeder, both plant animal, ऐसा क्वेश्चन आ गया। ऐसे आप जाने डिफाइनिंग प्रॉपर्टी का आया, ये आ गया कि biological is the story of evolution living organism, all living organism present, past and future are linked to one another by sharing the common genetic material but varying degree. कि जो प्रेजेंट के, पास्ट के, प्रेजेंट के और फ्यूचर के जो भी ऑर्गेनिज्म वो एक कॉमन जेनेटिक मटेरियल को शेयर करते हैं, लेकिन वेरिंग डिग्री साझा करते हैं उभयनिष्ठ आनुवंशिक पदार्थ को, लेकिन अलग अलग अंश में, विविध अंश में। NCERT हिंदी में भी ऐसे है, तो आप इंग्लिश से फिर हिंदी में, कुछ हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है वो दोनों NCERT थोड़ा ढंग से देखना है, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट उनका फायदा है ही है। अब आप समझ सकते हो कि ये देखो बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर जो रूल्स हैं, कई बार NCERT से यहाँ से क्वेश्चन आ गए हैं। ऐसे ही बच्चों जो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं उनको बहुत अच्छे से करें, कैटेगरीज में लाइन टू लाइन अच्छे से सीखें, पढ़ें और इनको याद करें। और ये जो ये टेबल है, इसको नहीं छोड़े भाई। ये जो टेबल है 2016 में इससे क्वेश्चन है, 2019 में क्वेश्चन है, तो आप समझ सकते हो कि क्वेश्चन इनसे आ सकते हैं। टैक्सोनॉमिकल ऐड थोड़ा डिलीटेड पोर्शन है। उसके बाद देखिएगा कि फाइव किंगडम, अब देखो यहाँ लाइन आई है वो, देखो पहले तो लाइन लिख रखा है कि classification system include bacteria, blue green algae, fungi, mosses, fern, gymnosperm और एंजियो अंडर प्लांट। और फिर आप देखिए कि यहाँ पर ऐसा ले रखा है कि it brought together prokaryote bacteria and blue green algae with group of eukaryote, है ना। और यहाँ लिख रखा है बच्चों की Chlamydomonas spirogyra were placed together under algae, चाहे और do not differentiate between the heterotrophic group fungi, और ये सारी चीजें हो गई। उसके बाद फाइव किंगडम की चीजें यहाँ लिख रखी है, तो इनको काउंट्रैक्ट करके ये जो सारी लाइनें यहाँ लिख रखी है, जो अपना स्टेटमेंट एक आया था यहाँ से आया था कि यहाँ देखो लिख रखा है Chlamydomonas chlorella earlier present algae, है ना। और अब आप जानते हो कि जो क्लेमाडोनास क्लोरेला ये सारे हैं तो प्रोटिस्टा में आ गए हैं। देखो unicellular eukaryote organism were placed kingdom Protista, kingdom Protista has brought together Chlamydomonas chlorella, yes बोलो दिया ना ये पैरामीशियम अमीबा के साथ। ऐसे ही बच्चों आप जानते हो कि you bacteria, are की बैक्टीरिया अलग ग्रुप है, यू बैक्टीरिया, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, ये सारे मेथड्स और प्रोटिस्टा, क्राइसोफाइट है, डायनोफ्लैजेलेट, यूग्लेनोइड, स्लाइम मोल्ड, प्रोटोजोन्स के सारे ग्रुप से क्वेश्चन और फंजाई किंगडम फंजाई से। रिमेनिंग एक आधा क्वेश्चन और फंजाई से अगले टेस्ट में आपका आ जाएगा। और अगले में आपका टॉपिक होगा प्लांट किंगडम, जहां पर आप जानते हो कुछ क्वेश्चन फंगाई के बाद एल्गी, यानी प्लांट की बात होगी, एल्गी, थैलोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म। क्लियर बच्चों? मस्त रहना है, तंदुरुस्त रहना है, मन लगा पढ़ना है, CLC के साथ रहना है। अधिक से अधिक अच्छे बच्चों को आप CLC की टेस्ट सीरीज, ये ब्रह्मास्त्र है NEET के लिए, इसको ज्वाइन कराइएगा, अपने कॉन्फिडेंस को एनहेंस कीजिएगा, मस्त रहिएगा। थैंक यू, जय जय CLC.